हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए तो है Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए है Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको पढ़ाया जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, वो भी एकदम फ्री और बढ़िया मजेदार तरीके से। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आ सकते हो। और अगर आप लोग हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। सर आज के इस लेक्चर में क्या लेके आए हो? तो आज के इस लेक्चर में मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए class 10th mathematics quadratic equation, जो कि आपका चैप्टर नंबर 4 है। उसमें अब हम बात करेंगे applications of quadratic equation for solving problem based on numbers. मतलब अब हम लोग इस पूरे सेशन में क्या क्या देखेंगे। देखो, जो आपके लिए मैं प्रॉब्लम्स लेके आया हूं ना, अब वो लेके आया हूं तोड़ तोड़ के। मतलब अब पहले हम लोग नंबर्स के बारे में बात करेंगे, फिर एज वाले क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, टाइम डिस्टेंस के बारे में बात करेंगे। मतलब ऐसे ही हम लोग तोड़ तोड़ के लेके आए, जैसे हम लोग pair of linear equations in two variable में लेके आए थे। ठीक है, तो बढ़िया इंटरेस्टिंग वे में हम लोग चीजों को पढ़ते हैं। सर नंबर के ऊपर कुछ कुछ चीजें तो बता दो, तो मैंने बोला यार चीजें जानने की जरूरत ही नहीं है, सारी चीजें तो आपको pair of linear equations in two variable में समझा दी। हालांकि जो यहां पर आपको रिवाइज करवाना है वो ये बताना है कि भैया इस सेक्शन में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रॉब्लम जो कि हमारे नंबर्स के ऊपर होंगे। ठीक है, अब सर नंबर्स के ऊपर जो प्रॉब्लम होंगे वो तो बात ठीक है, लेकिन सर कभी कभार वो ऐसा बोल देता है जैसे sum of two number is 15। देखो जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, बढ़िया सा एक बढ़िया सा एक एग्जांपल लेते हैं जिससे कि कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। सम ऑफ टू नंबर्स, जैसे मान लो कि वो बोल रहा है sum of two number is 27, है ना। तो सम ऑफ टू नंबर में जब भी वो 27 अगर बोल रहा है तो आपको उसको ऐसा समझ के चलना है जैसे कि आपके पास कुछ रुपए हैं, मेरे पास कुछ रुपए हैं, आपके रुपए और मेरे रुपए को अगर जोड़ दें तो हमारे पास 27 रुपीज है। अब ये बताना है कि आपके पास कितने और मेरे पास कितने हैं। आपके पास और मेरे पास रुपए मिलाकर 27 रुपीज है। अब हमें ये बताना है कि आपके पास कितने रुपए और मेरे पास कितने रुपए हैं। ठीक है, ठीक है सर। सर तो उसके लिए क्या करें, चलो एक एग्जांपल समझो। मान लो कि मेरे पास कितने रुपए हैं, 7 रुपीज हैं, तो आपके पास कितने हुए? देखो ये किशोर सर है, ठीक है, और ये एस फॉर स्टूडेंट है, ये किशोर सर और ये एस फॉर किशोर सर का स्टूडेंट, ठीक है सर। मान लो किशोर सर के पास सेवन रुपीज है, तो आपके पास कितने बचे सर? आपके पास और मेरे पास ट्वेंटी सेवन है, किशोर सर के पास सेवन है, तो ट्वेंटी सेवन माइनस सेवन क्या करूंगा मैं? मैं करूंगा ट्वेंटी सेवन माइनस सेवन। अच्छा, ट्वेंटी सेवन माइनस सेवन कितना आ गया? ट्वेंटी। अच्छा सर, सर इतने रुपए हैं स्टूडेंट के पास, मतलब आपके पास इतने रुपए हैं, ठीक है। मान लो कि किशोर सर के पास फोर्टीन रुपीज है, अब आपके पास कितने हैं? सर सिंपल सी बात, आपके पास और मेरे पास मिला के ट्वेंटी सेवन रुपीज है, अगर आपके पास फोर्टीन है तो मेरे पास थर्टीन हो जाएंगे, मेरे पास कितने हो जाएंगे? थर्टीन। कैसे निकाला सर? ट्वेंटी सेवन में से फोर्टीन को माइनस कर दिया तो सर आ गया सीधा सिंपल हमारे पास थर्टीन। अच्छा, मतलब आपके पास थर्टीन और मेरे पास फोर्टीन, लेकिन हमें तो मालूम ही नहीं होगा ना कि आपके पास या मेरे पास कितने हैं, तो हमें कोई भी एक नंबर को x लेना पड़ेगा तब जाके अगला आएगा। आपको क्या करना पड़ेगा ऐसी कंडीशंस में, आपको कोई भी एक नंबर को एक अननोन वैल्यू कंसीडर करनी पड़ेगी। जैसे कि अब आपको नहीं मालूम है कि किशोर सर के पास कितने हैं और आपके पास कितने हैं, है ना, तो आप किशोर सर वाले को क्या ले लोगे, किशोर सर वाले को अब एक्स कंसीडर कर लोगे। समझो ये के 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 से, से कंफ्यूज मत हो जाना। अब आपके पास किशोर सर के पास आपको नहीं मालूम कि कितने हैं, तो लेट से एक्स है, है ना, उनके पास कितने रुपए हैं, लेट से एक्स रुपए हैं उनके पास। अब आपके पास कितने बचेंगे सर? ट्वेंटी सेवन में से माइनस कर दो ना किशोर सर वाले, किशोर सर वाले ट्वेंटी सेवन में से माइनस कर दो, जो भी बचेगा वो आपका होगा। यहां पर भी ऐसा किया, सात रुपए अगर किशोर सर के पास थे तो ट्वेंटी सेवन में से सात को माइनस किया ट्वेंटी, जो कि आपके पास थे। चौदह रुपए अगर किशोर सर के पास थे तो सत्ताईस में से चौदह को माइनस कर दिया तो तेरह रुपए आपके पास थे। अब किशोर सर के पास अगर एक्स है तो ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स आपके पास है, सिंपल सी बात। तो ये सम ऑफ टू नंबर्स का केस होता है, ठीक है। अब कभी-कभी तो बोलता है वो कि मान लो sum of the squares of two number, sum of square two number, मतलब कि दो नंबर के स्क्वायर का सम। लेट से हमारे पास नंबर अभी यही है, कौन कौन से, x और ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स, ठीक है। अब वो बोल रहा है सम करना है स्क्वायर ऑफ टू नंबर का। स्क्वायर ऑफ टू नंबर मतलब इनके स्क्वायर का, इसका स्क्वायर क्या होगा सर, एक्स स्क्वायर। अच्छा इसका स्क्वायर क्या होगा सर, ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। इनके स्क्वायर का क्या करने को बोल रहा है वो, सम करने को बोल रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है, आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर कर रहा हूं ताकि अब जो चैप्टर शुरू होगा ना उसमें आपको दिक्कत नहीं होगी। एक कंसेप्ट तो मैंने आपको ये वाला समझा दिया, ठीक है सर। एक कंसेप्ट मैं आपको ये वाला समझा दिया, ठीक है सर। एक कंसेप्ट और समझ लो भैया, कभी-कभी वो बोलता है जैसे वो बोल देगा sum of the sum of a number and its reciprocal, है ना, किस किस का सम बोलेगा वो, वो बोलेगा नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का सम इज, जैसे वो बोलता है थ्री, तो आपको नंबर नहीं मालूम और ना ही उसका रेसिप्रोकल मालूम है, तो let the number be x. आप यहां पर नंबर को क्या कंसीडर कर लोगे, आप यहां पर नंबर को कंसीडर कर लोगे एक्स, ठीक है, और उसी नंबर का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, देखो कोई भी अगर नंबर है, जस्ट लाइक अगर हम लोग ले रहे हैं थ्री, एक नंबर ले रहे हैं, तो सर इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, सर वन बाय थ्री। अरे मैंने बोला कैसे, क्योंकि सर थ्री के नीचे क्या होता है वन। अच्छा अब इसका रेसिप्रोकल मतलब इसका उल्टा वन बाय थ्री। तो अगर एक नंबर मेरे पास x है तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, बोले सर वन बाय एक्स हो जाएगा। अब इनका सम कितना हो जाएगा, देखो ना बोल रहा है sum of a number and its reciprocal, किस किस का सम बोल रहा है, नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का। तो नंबर x था और उसका रेसिप्रोकल वन बाय एक्स हो गया। अब इसका सम बोल रहा है, ठीक है, और इसका सम वो कितना बोल रहा है आपको, इसका सम आपको बोल रहा है तीन। बस हो गई बात खत्म। समझे बात को, बढ़िया गहराई तरीके से समझ गए सर। तो बस यही था, ये पूरा कंसेप्ट जो मैंने आपको सिखाया, ये पूरा नंबर्स के ऊपर कंसेप्ट सिखा दिया। अब आपको जो रिवीजन करवाना है थोड़ा बहुत, अच्छा अगर स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया, ठीक है सर ले लिया। अब अगर आपको चीजें नहीं आई समझ में तो बहुत अच्छी बात है, हम उनको क्वेश्चंस में ही समझेंगे, ठीक है। लेकिन सर आप ना मेरे को थोड़ा सा quadratic equations के बारे में रिवीजन करवा दो, क्योंकि जो quadratic equation के बारे में रिवीजन करवाओगे ना तो उससे मेरा क्या होगा, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। कंसेप्ट क्लियर तो सर ऑलरेडी आपके लेक्चर्स मैंने पूरे देख लिए। अरे यार अगर लेक्चर्स नहीं देखे ना तो जाके देख लो, क्योंकि अगर यहां पर आए हो ना सीधा तो ये फिर आपके लिए बहुत अच्छी बात तो है कि आप पढ़ना चाह रहे हो, लेकिन आपके लिए और अच्छी बात किशोर सर ये बोलेंगे कि आप ना पुराने लेक्चर्स को एक बार देख के जरूर आओ, क्योंकि पुराने लेक्चर्स को देख के आओगे ना मजा आ जाएगा, इस बात की गारंटी दे रहा हूं। और जब तक मजा नहीं आए ना तब तक वीडियो को लाइक मत करना, लेकिन अगर मजा आ जाए तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। और इस वीडियो में भी सेम टू सेम, मजा नहीं आ रहा तो बिल्कुल आप देखते रहो मस्त तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है, लाइक मत करना, है ना। और अगर बढ़िया तरीके से मजा आ रहा है तो ही लाइक करना, बस सीधा किशोर सर का यही कंसेप्ट है। चलो अब आगे की बात समझते हैं हम लोग। आगे की बात सर थोड़ा सा क्या करेंगे हम लोग, रिवीजन करेंगे, रिकैप तो करेंगे सर, रिकैप तो बनता है। चलो ठीक है, हेडिंग डालते हैं recap. Okay sir, sir recap ले रहे हैं, रिकैप, ओके सर। चलो जैसे ही हम लोगों ने quadratic equations को शुरू किया था, तो quadratic equations में हमने क्या पढ़ा था सर? Quadratic equations में हमने सीधी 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 एक ही बात देखी थी कि जो इसका जनरल फॉर्म होता है वो होता है sir a x square plus b x plus c बराबर जीरो। जहां पर सर हमें क्या करना होता है ना, हमें x की वैल्यूज को निकालना होता है। अच्छा, यहां से हम लोग क्या करते हैं ना, सॉल्व करते हैं हम लोग quadratic equation को। जब हम लोग सॉल्व करते हैं quadratic equations को तो हमारे पास दो मेथड आते हैं। कौन कौन से? एक तो आता है सर फैक्टराइजेशन मेथड और दूसरा आता है सर हमारे पास क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। ठीक है सर, जिसको सर हम लोग श्रीधराचार्य रूल भी कहते हैं। अब सर फैक्टराइजेशन में क्या होता है, आपके पास x की दो वैल्यूज निकल जाती हैं, ठीक है, लेट से थोड़ी देर के लिए अल्फा और बीटा, अल्फा और बीटा, है ना, आपके पास दो वैल्यू निकल जाएगी, वो पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, और जीरो भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, ठीक है। लेकिन आपके पास जो यहां पर वैल्यू आएंगी ना, वो आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का एक भाई है, वो है डिस्क्रिमिनेंट, है ना, भाऊ बोला था हमने, उसको भूलना मत। तो डिस्क्रिमिनेंट भाऊ आपको पहले से ही बता देते हैं कि आपको जो यहां पर वैल्यू मिलने वाली है वो कैसी मिलने वाली है, ठीक है। तो चलो बात करते हैं थोड़ा सा क्वाड्रेटिक फॉर्मूला की। हालांकि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में मैं आपको बता देता हूं कि क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या होता है। डोंट भारी किशोर सर भारी पूरा मैथ्स पे। तो x बराबर हो जाएगा हमारे पास माइनस का b plus minus root of b square minus four a c whole upon two a, ठीक है, ठीक है सर। सर ये तो हो गई बात खत्म, लेकिन सर आप एक चीज और बता रहे थे, वो बता रहे थे सर किसके बारे में, नेचर ऑफ रूट्स के बारे में, नेचर ऑफ रूट्स। तो नेचर ऑफ रूट्स जब भी कोई पूछेगा ना तो हम लोग बताएंगे ऑन द बेसिस ऑफ हमारा डिस्क्रिमिनेंट भाव। कौन सा भाव? डिस्क्रिमिनेंट के बेसिस पे बताएंगे, ठीक है। अब डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है? तो डिस्क्रिमिनेंट होता है d बराबर b square minus four a c. Sir आप ना यहां पर ए बी सी लिख रहे हो, तो ये जो ए बी सी है ये क्या करना है, करना क्या है इन सबका? अरे यार भूलो मत, एक कोई भी quadratic equation अगर आपके पास होगी तो आपके पास ए बी और सी यहां पे डाल के आप एक्स की वैल्यूज निकाल सकते हो। दो वैल्यूज आएंगी, एक बार प्लस में लेना एक बार माइनस में लेना, आपके पास आ जाएगा, ठीक है सर। तो b square minus four a c, अब जब ये डी स्क्वायर, डी बराबर B square minus four A C की हम लोग बात करते हैं तो इसके ना तीन केसेस अराइज होते हैं, तीन केसेस अराइज होते हैं। पहला केस कि जब आपका जो डिस्क्रिमिनेंट है वो जीरो से छोटा हो, मतलब क्या? मतलब सर जब आपके पास b square minus four A C की वैल्यू जीरो से छोटी आए। अच्छा, जब b square minus four A C की वैल्यू जीरो से छोटी आएगी, मतलब जब डिस्क्रिमिनेंट छोटा आएगा जीरो से, अब जीरो से छोटा मतलब निगेटिव में पहुंच गए वो, और निगेटिव में हमें वहां पर रूट्स नहीं मिलते। क्या बोल दोगे आप? सीधा सीधा no real roots. Okay sir, चिल्लाइए मत, चिल्लाइए मत किशोर सर। अरे मैंने बोला मैं चिल्ला नहीं रहा हूं, मैं तो समझा रहा हूं। केस टू, सर हो सकता है कि वहां पर डी जीरो आ जाए। क्या हो जाएगा भैया? डी आपका जीरो आ जाए। डी जीरो आने का क्या मतलब है कि b square minus four A C zero आ रहा है। अच्छा, तो इस केस में आपके पास हो जाते हैं दो equal real roots, two equal real roots. ठीक है सर। सर इसके बाद वाली एक कंडीशन और फंसती है, जाको नाम हो है सर केस थ्री। क्या भैया? केस थ्री। ठीक है ठीक है ठीक है। अब केस थ्री क्या होता है सर? रेस थ्री नहीं है ये, केस थ्री है। अच्छा सर, डिस्क्रिमिनेंट जीरो से छोटा, मतलब डिस्क्रिमिनेंट पहुंच गया नेगेटिव में, नेगेटिव में हमें रूट्स नहीं मिलेंगे, मतलब x की वैल्यूज नहीं मिल पाएंगी। सर डिस्क्रिमिनेंट जब जीरो हो जाएगा, जीरो का मतलब है कि आपको वहां पर वैल्यू कैसी मिल रही है, इक्वल मिल रही है, इसलिए दोनों इक्वल वैल्यूज आएंगी x की। ठीक है सर, तीसरा केस एक होता है कि जब जो आपका d होता है ना वो ग्रेटर देन जीरो जब आएगा, अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा आएगा, मतलब आप लोग पहुंच गए पॉजिटिव में, तो जब जीरो से बड़ा आया मतलब कि b square minus four A C is greater than zero. भाई देखो सिंपल सी बात है, b square minus four A C zero से छोटा, अगर डिस्क्रिमिनेंट जीरो से छोटा, दोनों तो इक्वल हैं, तो अगर मैं इसको छोटा बोल रहा हूं मतलब ये भी तो छोटा ही होगा ना। अगर मैं इसको बराबर जीरो बोल रहा हूं तो ये भी तो बराबर जीरो होगा ना। अगर मैं डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा बोल रहा हूं तो b square minus four A C भी तो जीरो से बड़ा होगा, होगा सर। तो इस केस में आपके पास टू डिस्टिंक्ट रियल रूट्स होंगे बाबू भैया। समझ गए? समझ गए सर, समझ गए। ठीक है सर, पक्का भयंकर तरीके से। सर दिमाग में नहीं आया, दिल में आ गया। मैंने बोला हाँ यार वही मैं अजीब लगा क्योंकि सुन के कि दिमाग में नहीं आया, लेकिन बाद वाली लाइन जो आपने बोली कि दिल में आ गया तो किशोर सर एकदम खुश हो गए। एक बार जल्दी से लिख लो, सबसे पहले जो भी आपको फाइंड करना हो ना, सबसे पहले आपको निकालना होगा क्या, आपका डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है। अरे ये कमाल की बात है, कमाल की बात नहीं है, श्रीधराचार्य की बात है कि B square minus four A C होगा। चल हो गया ये, आगे बढ़े, ठीक है सर, आगे बढ़ते। तो अब अगर आपको मैं क्वेश्चन दिखा दूं सीधा सीधा, तो आप इसको उल्टा उल्टा तो नहीं करोगे? नहीं सर, बिल्कुल एकदम सीधा सीधा ही करेंगे। तो ये रहा क्वेश्चन, चलो जल्दी करो। पहला क्वेश्चन है, रिवीजन तो बढ़िया तरीके से सब कुछ कर लिया, अब सीधा क्वेश्चन आएंगे। हो गया? हो गया सर। पढ़ा? पढ़ा सर, लेकिन कुछ आया नहीं समझ में। अरे मैंने बोला क्या बोल रहे हो यार। देखो मैं पढ़वाता हूं। क्वेश्चन बोल रहा है the sum of the squares of two consecutive natural numbers is 313, find the numbers. अब सबसे पहले तो समझो कॉन्सिक्यूटिव नंबर क्या होते हैं। भाई दुनिया का कोई भी नंबर बोलो, बोला सर 108, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी 108। अच्छा अब 108 के बाद क्या आएगा? बोलो सर सिंपल सी बात है 109 आएगा। अच्छा अच्छा 109 के बाद क्या आएगा? बोलो सर सिंपल सी बात है 1010 आएगा। ठीक है, उसके बाद बोले सर 111 आएगा। मैंने बोला अच्छा बढ़िया, मतलब 108 से 109 कैसे बना? बोले सर सिंपल प्लस वन करके। अरे 108 से 110 कैसे बना? सिंपल सर प्लस टू करके। अरे 108 से 111 कैसे बना? सिंपल सर प्लस थ्री करके। अच्छा आपके पास एक नंबर तो पता चल जाता है, है ना। दुनिया का कोई भी नंबर अगर आप उठाओगे तो आपके पास अगला तो बनाने को तैयार होगा। जैसे अगर मैं बोलूं आपको सिंपल सी 38, तो आपके दिमाग में अगला ही नंबर रन हो गया होगा, 39 होगा, फिर 40 होगा, फिर 41 होगा, ठीक है। लेकिन इस केस में थोड़ा सा अलग है, इस केस में थोड़ा सा अलग है। कॉन्सिक्यूटिव नंबर यही नंबर होते हैं जो कंटिन्यूएशन में चलते हैं, लेकिन यहां पर दिक्कत ये ना कि आपको बोल रहा भैया सम करना है स्क्वायर्स का, किसके? कॉन्सिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स के। तो कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स तो हमारे पास है ही नहीं, और नेचुरल नंबर बोल रहा है कॉन्सिक्यूटिव में, मतलब सारे पॉजिटिव होंगे, ठीक है, और वन से शुरू हो रहे होंगे। तो हमें लेकिन मालूम नहीं है ना कि कौन सा नंबर लेना है। ऐसे नेचुरल नंबर तो हमारे पास बहुत सारे हैं, तो let the consecutive number be x. एक कॉन्सिक्यूटिव नंबर अगर एक्स हुआ तो अगला वाला आपके पास तैयार बैठा है, कौन होगा? बोले सर सिंपल सी बात है, अगला एक्स प्लस वन होगा, अगला x प्लस वन होगा। अरे देखो ना 108 से 109 कैसे बना? जब हमने प्लस वन किया। 108 से 110 कैसे बना? जब हमने प्लस टू किया। 108 से 111 कैसे बना? जब हमने प्लस थ्री किया। तो वह x से अगला नंबर कैसे बनेगा? जब हम प्लस वन करेंगे। अगला कैसे बनेगा? जब हम प्लस टू करेंगे, है ना, इसी में। और अगला कैसे बनेगा? जब हम प्लस थ्री करेंगे।
Simple, very simple sir, बहुत ही ज्यादा सिंपल, समझे? प्लस थ्री करेंगे। कंसेप्ट समझो आप, तो क्वेश्चन तो होते रहेंगे यार, कंसेप्ट तो समझो, ठीक है। तो let the two consecutive numbers are क्या क्या आपके, एक तो हो गया आपका x और अगला क्या हो जाएगा आपके पास x प्लस वन, ठीक है। एक तो हो जाएगा x और अगला क्या हो जाएगा x प्लस वन। अब वो बोल रहा था sum of the squares of two number, the sum of the squares of two consecutive natural number. Sum करना है और स्क्वायर का सम तो करना है किनके स्क्वायर का, द सम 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 मतलब सम करना है of the squares of two consecutive natural number, squares of two consecutive natural number. Square तो कर लो पहले, ठीक है सर। सर इसका जब हम स्क्वायर करने पे आएँगे, है ना, इसका जब हम स्क्वायर करने पे आएँगे तो इसका स्क्वायर तो हो जाएगा सर एक्स स्क्वायर, और सर जब इसका स्क्वायर करने पे आएँगे तो हो जाएगा सर एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। अच्छा, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या भैया कि भैया sum of the square of two consecutive natural number is, is बोले तो is equals to three one three, is का मतलब इज इक्वल टू, ठीक है। तो स्क्वायर, इनके स्क्वायर का सम, इनके स्क्वायर का सम, इनके स्क्वायर का सम थ्री वन थ्री है। सिंपल है सर, बहुत ज्यादा सिंपल सर, इतना ज्यादा सिंपल तो आज तक नहीं देखा, क्योंकि सर कॉन्सिक्यूटिव नंबर का जैसे कंसेप्ट समझ में आया ना, हमने इस क्वेश्चन का गेम बजा दिया। जैसे ही हमें कॉन्सिक्यूटिव नंबर का कंसेप्ट समझ में आया, इस क्वेश्चन का हमने गेम बजा दिया, गेम बजा दिया। ओके सर, ठीक है। अब x का स्क्वायर तो x स्क्वायर ही होगा, ठीक है। x प्लस वन का होल स्क्वायर क्या होगा sir, x square plus one plus two x. इसे याद करो, a प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b, a square plus b square plus two a b. Okay sir, तो a square plus b square plus two a b बराबर three one three, three one three को लेफ्ट साइड लेके आओ, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर हो गया two x square plus two x.
plus one minus तीन सौ तेरह। Sir two x square plus two x minus three one two बराबर ज़ीरो। अरे बोलो हाँ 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 सर, हाँ हाँ सर, ठीक है ठीक है, तीन सौ बारह। अब टू को निकालो कॉमन, अंदर बच जाएगा x square plus x minus. Sir यहां से अगर हम लोग टू कॉमन निकालना चाह रहे हैं ना, तो आपके पास अंदर बचेगा सर 156, कितना 156 बराबर जीरो। तो आपके पास टू को जब आप डिवाइड में भेज दोगे तो आपको पास जो क्वाड्रेटिक बनेगा वो बनेगा ये। मैं क्या बोल रहा हूं, पहले हम लोग डिस्क्रिमिनेंट चेक कर लेते हैं। मैं क्या बोल रहा हूं कि पहले हम लोग डिस्क्रिमिनेंट चेक कर लें, कर लें क्या, कर लो सर। तो आ जाओ equation को पीछे लेके चलते हैं। क्या है सर equation में हमारे पास, x square plus x minus one fifty six बराबर जीरो। अब सर हम इसको क्या कर रहे हैं, इसका हम लोग डिस्क्रिमिनेंट चेक कर लेते हैं कि हमारे जो रियल रूट्स है वो एग्जिस्ट कर भी रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, है ना। ठीक है सर, तो सर इधर पे हम लोग बात कर लेते हैं डिस्क्रिमिनेंट की। तो डिस्क्रिमिनेंट आ जाएगा सर हमारे पास d बराबर b square minus four A C. Sir पहले इसको क्या करना पड़ेगा, कंपेयर करना पड़ेगा किसके साथ, b square minus four A C के साथ। अरे नहीं sir, A x square plus b x plus c बराबर जीरो के साथ। तो सर ए हमारे पास आ जाएगा वन, बी आ जाएगा सर हमारे पास वन और सी आ जाएगा सर हमारे पास माइनस में वन फिफ्टी सिक्स। ठीक है, तो अब आपके पास जो डी आ जाएगा वो आ जाएगा बी का स्क्वायर बोले तो वन का स्क्वायर माइनस फोर, ए आपके पास है वन और सी आपके पास है माइनस में वन फिफ्टी सिक्स। ठीक है सर, तो डी आ जाएगा आपके पास वन प्लस, अब आपको माइनस माइनस प्लस हो गया, वन फिफ्टी सिक्स फोर टाइम्स करना पड़ेगा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी टू और फोर वन ज़ा four, five six, six twenty four आ रहा है आपके पास। कितना आ रहा है, सिक्स ट्वेंटी फोर। तो डिस्क्रिमिनेंट आ गया आपके पास सिक्स ट्वेंटी फाइव। अब देखो which is greater than zero, discriminant आपके पास क्या है, ग्रेटर देन जीरो आया, मतलब आपके पास यहां पर दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स होंगे। क्या होगा भैया, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स यहां पर आपको पक्का मिलेंगे। मिलेंगे क्या, मिलेंगे। चलो अब अगर मिलेंगे ही तो हम उसको फाइंड क्यों नहीं कर रहे, जल्दी जल्दी फाइंड करो भाई।
जल्दी फाइंड करो। आ जाओ सर। सर अब हम अगर डिस्क्रिमिनेंट की मदद से अगर हम अपने रूट्स को फाइंड करने चल रहे हैं, मतलब कि सर हम लोग x की वैल्यू को अगर फाइंड करने चल रहे हैं, तो बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला हम उसको फाइंड कर सकते हैं। कौन सा? बाय यूजिंग क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। ठीक है, अब क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में क्या होता है सर, x बराबर माइनस का b plus minus root of b square minus four a c whole upon में टू ए। ठीक है सर, लेकिन आप ना काम बढ़वा देते हो। मैंने बोला क्यों सर, क्वाड्रेटिक लगवा रहे हो आप एक तो, सर फिर से निकालो b square minus four a c. मैंने बोला क्यों निकालना, क्यों निकालना, अरे ये है तो, अरे b square minus four a c तो है सिक्स ट्वेंटी फाइव, सीधा रख देंगे। अच्छा तो x बराबर माइनस का b मतलब कि माइनस का one plus minus root of six twenty five कितना, होल अपॉन में टू ए, टू ए बोले तो टू वन जा टू, एक्स की वैल्यू क्या आ गई minus one plus minus twenty five whole upon में टू। अब इसको एक बार क्या करना है, बोले सर एक बार तो प्लस में लेना पड़ेगा और एक बार सर अपने को माइनस में लेना पड़ेगा। तो जैसे ही हम एक बार प्लस में लेंगे तो माइनस का वन प्लस में ट्वेंटी फाइव बाई टू हो जाएगा। अच्छा, और एक बार सर जब हम इसको माइनस में लेंगे तो देखो सर, सर x आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फोर बाई टू मतलब कि ट्वेल्व, कितना ट्वेल्व, ठीक है। और अगला आ जाएगा सर हमारे पास कितना, माइनस में ट्वेंटी सिक्स बाई टू मतलब कि माइनस तेरह, माइनस तेरह। इसको तो मैं नहीं ले रहा, क्यों सर, क्योंकि निगेटिव है। क्यों क्यों क्यों, क्योंकि निगेटिव है। अच्छा सर और कुछ रीजन बताओ, बहुत निगेटिव निगेटिव बोल रहे हो सर, और कुछ रीजन बताओ। मैंने बोला समझो क्या बोल रहा था वो, क्या बोल रहा था वो, क्या बोल रहा था वो, निगेटिव ले सकते हो क्या, निगेटिव ले सकते हो? नेचुरल नंबर निगेटिव होते हैं क्या? नहीं होते, तुरंत नेग्लेक्ट कर दो। तो x बराबर ट्वेल्व ही हम सिर्फ लेंगे। अच्छा तो सर हमारे पास आंसर क्या हो जाएंगे, फाइंड द नंबर्स बोल रहा है, तो दो कॉन्सिक्यूटिव नेचुरल नंबर आपके क्या हो जाएंगे, x और x प्लस वन थे। ठीक है, आ जाओ, कौन कौन थे, x और x प्लस वन। ठीक है, एक बार जल्दी से पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया भैया स्क्रीनशॉट, बस। तो आपको लिखना है hence two consecutive numbers are x और x प्लस वन थे, ठीक है। तो उस हिसाब से x तो हो गया आपके पास एक नंबर बारह और एक हो गया बारह प्लस वन मतलब तेरह। तो ये है आपके पास दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया, ठीक है, इसका हो गया, हो गया सर। वो कॉन्जिक्यूटिव नंबर का कंसेप्ट समझ में आ गया, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आ गया सर, बढ़िया तरीके से। चलो अब आगे की बात ले लो जरा, इधर का पीछे का अपन हटा देते हैं थोड़ा सा, है ना, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन पढ़ो जरा, खुद पढ़ो, मैं यहां साइड में खड़ा हूं जब तक पढ़ो। पढ़ा सर, थोड़ा बहुत आया भी समझ में, ऐसी बात नहीं है, थोड़ा बहुत हमें क्या हो रहा है सर, आ रहा है समझ में, ठीक है। पढ़ो पढ़ो पढ़ो, पढ़ रहे हो, पढ़ रहे हैं सर, ठीक है। जब पढ़ा सर तो चीजें समझ में आई, नहीं सर ये तो मानना पड़ेगा चीजें समझ में आई। मैंने बोला कैसे आ गई यार सर, वही कंसेप्ट है जो आते से ही आपने क्लास में बताया, जब आप नंबर्स का बता रहे थे ना शुरुआत में कि सम ऑफ द ये नंबर वो नंबर और ऐसा वैसा, वही यूज होगा सर इसमें। चलो आप क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है sir the sum of the two number is fifteen, sum of the two number is fifteen, ठीक है। If the sum of their reciprocal is three by ten, find the numbers. समझ गया सर, समझ गया सर। सबसे पहले तो यहां पर नंबर ना लेके उसको क्या ले लेंगे, आपके और मेरे पैसे, ठीक है। आपके पास जितने रुपए और मेरे पास जितने रुपए, अगर अपन उसका सम कर देते तो पंद्रह रुपए, मतलब आपके पैसों का और मेरे पैसों का मिला के पंद्रह रुपए हैं हमारे पास, ठीक है, पंद्रह रुपए हैं। अगर मेरे पास दो रुपए तो आपके पास कितने हैं सर? सिंपल सी बात है, पंद्रह में से दो को माइनस करो, पंद्रह में से आपको माइनस करो तेरह, तेरह आपके पास है, पंद्रह आपके पास और मेरे पास है। अगर मेरे पास मान लो आठ रुपए है तो सर सिंपल सी बात है ना, पंद्रह अपन दोनों के पास है तो आपके पैसे माइनस कर दो पंद्रह में से, मेरे पास सात रुपए हैं, आपके पास सात, मेरे पास आठ, आठ और सात पंद्रह, ठीक है। लेकिन मुझे नहीं मालूम ना मेरे पास कितने हैं, तो लेट से मेरे पास एक्स है, तो आपके पास कितने हैं सर? सिंपल सी बात, पंद्रह में से एक्स को माइनस कर दो। अच्छा अच्छा अच्छा, मतलब दो नंबर ऐसे आ जाएंगे, हाँ जी ऐसे आ जाएंगे। तो आपके पास sum of the two number पंद्रह है ना, तो आपके जो नंबर्स आएंगे वो क्या आएंगे, लेट वन नंबर भी एक्स, तो दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, other number कितना सर, 15 में से पहले वाले को माइनस कर दो क्योंकि दोनों का सम 15 है, ठीक है। एक अगर x हो जाएगा तो अगला क्या हो जाएगा, 15 माइनस एक्स हो जाएगा। अब बात को ध्यान से समझो, है ना, अब बात को बहुत ज्यादा ध्यान से समझना। According to given condition, according to given condition क्या बोल रहा है sir, if the sum of their reciprocal is three by ten, if the sum of their reciprocal is three by ten, है ना, इज मतलब इज इक्वल्स टू। अब इज इक्वल्स टू तो कर ही लेंगे हम लोग और साथ ही साथ सम भी कर लेंगे, लेकिन इनके रेसिप्रोकल का, भैया अगर नंबर ये है तो इसका रेसिप्रोकल वन बाय एक्स हो गया, ठीक है, और अगर नंबर ये है तो इसका रेसिप्रोकल हो गया हमारे पास one upon fifteen minus x. ये दोनों क्या है, ये दोनों है आपके रेसिप्रोकल। ये दोनों क्या है भैया, ये दोनों है आपके रेसिप्रोकल, है ना। आपके पास अगर एक नंबर x है तो इसका रेसिप्रोकल वन बाय एक्स होगा। क्यों? क्योंकि सर x के डिनोमिनेटर में क्या होता है, समझना, x के डिनोमिनेटर में वन, तो इसका उल्टा करना होता है ना रेसिप्रोकल, तो वन बाय एक्स। अच्छा सर 15 माइनस एक्स के नीचे भी कौन है, वन है, तो इसका उल्टा one upon fifteen minus x, समझ गया सर। तो ये दोनों क्या है, इनके रेसिप्रोकल है। अब इनके रेसिप्रोकल का सम करना है आपको, मतलब कि sir one by x plus one upon fifteen minus x का जब सम करोगे तो you will get three by ten. Sir very शानदार, वेरी शानदार सर, मजा आ रहा है। चलो अब आगे सॉल्व करना है सर, सिंपल है, मैं तो कहता हूं सर सिंपल है। सर 15 माइनस एक्स वन के पास गया तो ये हो गया 15 माइनस एक्स प्लस सर ये x जब 1 के पास गया तो x होल अपॉन सर जब x आपका 15 माइनस एक्स के पास गया तो देखते हैं सर क्या होता है, और अपॉन में थ्री बाय टेन बराबर में थ्री बाय टेन। ठीक है सर, सर x से x कट गया, बाकी सब बट गया। आगे देखो सर 15 अपॉन x का मल्टीप्लाई कर ही लो, 15x माइनस एक्स स्क्वायर बराबर थ्री बाय टेन, टेन ले आओ इधर और बाकी का ले जाओ उधर। ठीक है सर, पहुंचा देते हैं, अभी अभी ठीक करके देता हूं। चलो ये रब करूं क्या या फिर पीछे? सर ये तो कंसेप्ट है, ये तो आपका कंसेप्ट है, तो इसको तो यहीं पढ़ रहे दो सर। हर पेज में आपके कंसेप्ट जो रहेंगे ना वो तो मैं लिखूंगा सर, कंसेप्ट ये है, ठीक है सर। अब सर जरा इसको करो, इसको आगे बढ़ाते हैं अपन लोग, है ना, आगे हम लोग चलो ठीक है, थोड़ा एक एक आध स्टेप यहां कर लेते हैं बस, ज्यादा नहीं करेंगे। टेन का जब फिफ्टीन से मल्टीप्लाई तो one fifty is equals to three का जब इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो देखो क्या मिलेगा। बोले सर 150 बराबर forty five x minus three x square. अब सर इन सबको इधर लेके आना पड़ेगा क्योंकि एक्स स्क्वायर आपका नेगेटिव में हो रहा है, तो लो भैया इधर लेके आ गए, पॉजिटिव हो गया। सर ये पॉजिटिव इधर लेके आओ, नेगेटिव हो गया सर। ठीक है सर, थ्री कॉमन आ रहा है सर, निकालूं क्या? मैंने बोला बिल्कुल निकालो। अंदर बचेगा sir x square minus fifteen x plus fifty बराबर जीरो। समझ में आया क्या? बिल्कुल आया सर। सर आगे अगर हम लोग थ्री को डिवाइड में भेज देंगे तो हमारे पास सर क्या बचेगा? हमारे पास बचेगा sir x square minus fifteen x plus fifty बराबर जीरो। सर अब इसके साथ हम लोग क्या करेंगे, थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। हाँ मैं जानता हूं कैसी गुफ्तगू करोगे आप लोग, मैं जानता हूं भाई, मैं जानता हूं। क्वाड्रेटिक बन गई ना, अब आप इसके साथ जबरदस्ती करके इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालोगे और बोलोगे अबे ठक ठक बता जल्दी से कि तेरे रूट्स कैसे आएंगे। फिर ये बताएगा जबरदस्ती करके क्या भैया ऐसा है कि डिस्क्रिमिनेंट बराबर जीरो नहीं आ रहा, जीरो आ रहा, रोके बताएगा वो बेचारा। आ जाओ बात करते हैं। X square minus fifteen x plus fifty बराबर जीरो। मेरा तो मैंने इसमें फैक्टराइजेशन लगाया, आपका क्या मानना है? डिस्क्रिमिनेंट लगाने की जरूरत ही नहीं, फैक्टराइजेशन लगाओ क्योंकि बहुत ज्यादा आसान है, इसलिए फैक्टराइजेशन लगा ले। चलो लगाते हैं। तो आपके पास यहां पर ये वन और आपके पास यहां पर है फिफ्टी, फिफ्टी वन जा पचास, तो टू से जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, फाइव से जाएगा फाइव और फाइव से जाएगा वन। अब आपको लेके आना इन नंबरों से कितना, पंद्रह, तो सर फाइव टू जा टेन, टेन और फाइव हो जाएगा सर पंद्रह, टेन और फाइव हो जाएगा पंद्रह। अब सर ये तो हो गया हमारे पास x square, simple sir. Sir अगर आपके पास ये पंद्रह आएगा तो कैसे आएगा? बोले सर माइनस का साइन लगा दो और पंद्रह आएगा सर टेन प्लस फाइव से, और लग जाएगा सर x प्लस पचास बराबर जीरो। अब सर ये हो जाएगा x square minus ten x minus five x plus fifty बराबर जीरो। यहां से लेकर यहां तक का सर अगर हम लोग लेंगे तो आ जाएगा x, अंदर बचेगा x माइनस टेन। ठीक है, ठीक है सर। और अगर हम लोग यहां से लेकर यहां तक की बात करेंगे तो माइनस में फाइव हम लोग कॉमन निकालेंगे, अंदर बच जाएगा x माइनस में टेन। सर बिल्कुल करेक्ट आ रहा है क्योंकि ये हमारे पास दोनों सेम आ जाएंगे। इसके बाद क्या सिखाया था किशोर सर ने? चोरी करना सिखाया था। चोरी कैसे करते थे sir? x minus ten, x minus ten आ रहा है ना, तो बस एक हो गया आपके पास x माइनस में फाइव बरोबर जीरो। सर x माइनस टेन बराबर जीरो और सर x माइनस फाइव बराबर जीरो, तो x की वैल्यू आपके पास आ गई एक तो टेन और एक आ गई आपके पास फाइव, एक आ गई टेन और एक आ गई आपके पास फाइव। ठीक है, ठीक है सर। तो सर उस हिसाब से अगर मैं बात करूं, उस हिसाब से अगर मैं बात करूं तो आपके पास दो नंबर आ गए। ठीक है, आपने एक नंबर x लिया था, अगला क्या हो गया फिफ्टीन माइनस एक्स। तो अब आप बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, आपने एक नंबर क्या लिया था सर x, और दूसरा सर फिफ्टीन माइनस एक्स। ठीक है, अब अगर आप एक नंबर x ले रहे हो, मतलब मान लो दस ले रहे हो, तो इसके हिसाब से फिफ्टीन में से दस को माइनस करोगे मतलब पांच। ठीक है, अगर आप लोग एक नंबर को पांच ले रहे हो तो एक नंबर हो जाएगा पांच, तो दूसरा हो जाएगा फिफ्टीन माइनस फाइव मतलब कि टेन। सर अल्टीमेटली हमारे पास दो नंबर टेन और फाइव ही तो बन रहे हैं ना। ठीक है, देयरफॉर क्या लिखोगे जल्दी जल्दी बताओ। इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो चला जाएगा ये, चला जाएगा ये। सिर्फ सिंपल सा लास्ट सा एक स्टेटमेंट लिखना है और वो हम लोग लिख के खत्म करते हैं। ठीक है, हो गया क्या? हो गया सर। और ये भी हो गया क्या? लो इसका भी ले लो, ले लिया। हाँ सर, बस सीधा सिंपल क्या लिखोगे? लिख देंगे sir hence two numbers are ten and five respectively. Simple simple sir. एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट लो। ले लिया भैया स्क्रीनशॉट? हाँ सर ले लिया। तो बस ये था, इतना आसान सा क्वेश्चन था, कर लिया सर। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग।
तो आगे जैसे ही हम लोग बढ़े तो आया हमारे पास प्यारा प्यारा वाला क्वेश्चन नंबर थ्री और जल्दी से एक बार देख लो भैया, जल्दी देखो। देखा क्या? हाँ सर देखा। तो बस देखा तो इसको कर देते और क्या, जल्दी जल्दी वाला सीन है, कर लेते हैं भैया। ठीक है सर करो। क्या बोल रहा है? बोल रहा है सर सम करना है नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का, और वो है सर टू वन बाय थर्टी। मतलब यहां पर आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया है, आपको इधर इंप्रॉपर में कन्वर्ट करना है। ठीक है कर देंगे। फाइंड द नंबर, तो let the required number भी आपका एक्स, सीधा simple, let the required number be x. ठीक है, अब सम करना है नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का, तो रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? रेसिप्रोकल हो जाएगा सर वन बाय एक्स। अरे भैया आप तो ये बताओ, x अगर आपका एक नंबर है तो उसके डिनोमिनेटर में क्या है? बोले सर वन है। अब इसका रेसिप्रोकल जब आप करोगे तो डिनोमिनेटर वाला पार्ट न्यूमरेटर बन जाता है और न्यूमरेटर वाला पार्ट डिनोमिनेटर बन जाता है, यही तो होगा ना। ठीक है सर, अब करना है according to question sum of a number and its reciprocal. अब यहां पर अपने को लिखना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, जो हमें कंडीशन दी है उसके हिसाब से क्या बोल रहा है कि भैया sum of a number and its reciprocal. लिखो लिखो लिखो, sum of a number and its reciprocal. कितना बोल रहा है भैया हमारे पास? हमारे पास बोल रहा है टू वन बाय थर्टी। मुझे ऐसा अच्छा नहीं लग रहा यार। बोले क्यों सर? क्योंकि यार मिक्स्ड फ्रैक्शन में मेरे को एक ऐसा वाला नंबर लाके दो ना। बोले आप भी लाके देते हैं सर, थर्टी टू जा सिक्सटी, सिक्सटी वन बाय थर्टी, सीधी बात, नो बकवास, सिक्सटी वन बाय थर्टी। अरे कैसे करते हैं सर? थर्टी इंटू टू, ठीक है, और यहां से यहां पर जो भी आया उसको प्लस वन, ठीक है, सिक्सटी वन बाय थर्टी, और डिनोमिनेटर एज इट इज रहता है। अब नंबर हमारे पास एक्स है और उसका रेसिप्रोकल हमारे पास वन बाय एक्स है, तो यहां पर आपको सिंपली लिखना है x plus one by x is equals to sixty one by thirty. Simple sir. अब आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा? एलसीएम लेना पड़ेगा। आ जाओ लेते हैं जल्दी से। तो जैसे ही आपने यहां पर एलसीएम का प्रोसेस कंप्लीट किया, आपको मिलेगा x square plus one by x is equals to sixty one by thirty. अरे हाँ बोलो, हाँ हाँ हाँ, ठीक है सर, मजा आ रहा है किशोर सर। मैंने बोला क्यों नहीं आएगा भाई, मैं पढ़ा रहा हूं। थर्टी का मल्टीप्लाई जब आप इन दोनों के साथ करोगे तो आपको मिलेगा thirty x square plus thirty is equals to sixty one x. Sixty one x को जल्दी से लेफ्ट साइड में लेके आओ, आपको क्वाड्रेटिक फॉर्म करके जल्दी से यही काम लगाना है इसका। तो थर्टी एक्स स्क्वायर है ना, minus sixty one x प्लस आपके पास थर्टी बराबर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सर यहां पर हम लोग फैक्टराइजेशन मेथड यूज कर लेगा, ठीक है भैया कर लो। तो सर फैक्टराइजेशन मेथड तो ये बोलता है कि आपको कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर और कांस्टेंट टर्म का मल्टीप्लाई करना है, है ना। तो हो जाएगा सर कितना, थर्टी इंटू थर्टी मतलब कि नाइन हंड्रेड। ठीक है, अब आप इनके प्राइम फैक्टर्स फाइंड करो। बोले सर थ्री थ्री जा नाइन डबल जीरो, सर थ्री से हंड्रेड और सर टू से फिफ्टी, सर टू से ट्वेंटी फाइव, सर फाइव फाइव और सर फाइव वन। क्लियर हो गया। अब हमको लाना है सिक्सटी वन। थोड़ा जल्दी बताओ भैया कैसे आ रहेगा। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव कितना होता है आपके पास सिक्सटी वन ही होता है। थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव कितना होता है भैया, सिक्सटी वन होता है। मैंने क्या किया, मैंने यहां से लेकर यहां तक के नंबर लिए, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और फाइव फाइव जा कितना हो गया ट्वेंटी फाइव। तो थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फाइव सिक्सटी वन मेरे को लाके दे रहा है। बस इसी चीज का मैंने यूज कर लिया और जल्दी से इसको क्या कर लिया भैया, सॉल्व कर लिया। देखो थर्टी एक्स स्क्वायर है ना, माइनस का माइनस एज इट इज लगा है, सिक्सटी वन को मैं इनके हिसाब से क्या लिख सकता हूं, बोले सर थर्टी सिक्स प्लस ट्वेंटी फाइव लिख सकते हो। तो लिखा thirty six plus twenty five multiply by x plus thirty बरोबर आपका जीरो। मैं बन गया हीरो। ओके डन, ठीक है सर। सर अब मल्टीप्लाई कर दो माइनस साइन से अंदर, तो आपके पास बच जाएगा thirty x square minus thirty six x minus twenty five x plus thirty बरोबर जीरो। ठीक है सर। सर इधर से इधर तक जरा नजर डालो, कुछ कॉमन आ रहा है? मैंने बोला हाँ आ रहा है भाई, सिक्स एक्स कॉमन आ रहा है। क्या आ रहा है? सिक्स एक्स कॉमन आ रहा है। सर सिक्स में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं जो थर्टी आए? सर सिक्स में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं जो थर्टी आए? भैया फाइव एक्स ना, माइनस का माइनस, सर सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और एक्स तो बाहर आ गया इसका, सिंपल सी बात। ओके सर। सर अब जरा इधर से इधर तक में ध्यान दो, क्या कॉमन आ रहा है? तो मैंने बोला माइनस का फाइव कॉमन आ रहा है। क्या कॉमन आ रहा है? माइनस का फाइव कॉमन आ रहा है। अब अंदर कितना बच जाएगा? अरे भैया फाइव में ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं जो ट्वेंटी फाइव है? बोले सर फाइव एक्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है सर, इधर से तो माइनस साइन बाहर आ गया। अब सर आपके पास यहां पर ऐसा क्या मल्टीप्लाई करोगे जो थर्टी हो जाए? तो मैंने बोला भैया माइनस का सिक्स बरोबर में जीरो। ओके सर। सर यहां पर करनी पड़ेगी हमें चोरी। अरे क्या बोल रहे हो? अरे हाँ सर कोई दिक्कत नहीं है, पेरेंट्स को मालूम है कि किशोर सर पढ़ा रहे हैं Magnet Brains में, चोरी करना सिखाते हैं लेकिन मैथ्स में। Okay sir. Sir five x minus six और सर फाइव एक्स माइनस सिक्स एक जैसा दिख रहा है, मतलब सर समझ जाना हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट आ रहा है सर। और एक हो गया आपके पास सिक्स एक्स माइनस फाइव।
ठीक है, अपने को फाइंड करना है भैया क्या, नंबर। तो अब आपको यहां पर जीरो के साथ इसको क्या करना पड़ेगा, इक्वेट करना पड़ेगा। तो जैसे ही आप इसको जीरो के साथ इक्वेट करोगे आपको x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, देखो फाइव एक्स माइनस सिक्स को जीरो के साथ इक्वेट करो और सिक्स एक्स माइनस फाइव को जीरो के साथ इक्वेट करो, तो यहां से x की वैल्यू आपको मिल जाएगी सिक्स बाय फाइव और यहां से x की वैल्यू आपको मिल जाएगी फाइव बाय सिक्स। जल्दी से एक बार देख लो भैया, समझ गए बात को। तो आपके पास नंबर क्या क्या हो सकता है भैया, दोनों हो सकते हैं ना, क्योंकि दोनों आपके पास पॉजिटिव है। तो आपको सिंपली लिखना क्या पड़ेगा, यहां पर आपको लिखना पड़ेगा hence the required number is six by five और फाइव बाय सिक्स, है ना, दोनों में से, क्योंकि क्या हो सकता है भैया, कुछ भी हो सकता है। एक बार जल्दी से देख लो, हो गया क्या? आगे की बात कर ले, बोले हाँ सर आगे की बात कर लो, तो बस आगे की बात कर लेते हैं। ऐसे करके आपको क्वेश्चन जल्दी से क्या करना पड़ेगा, कंप्लीट करना पड़ेगा और बहुत जल्दी से सारी चीजें हो जाएंगी अगर आपको सिर्फ और सिर्फ क्या मालूम है, इस क्वेश्चन की लैंग्वेज मालूम है। तो यहां पर बस मैंने समझा कि भैया सम करना है, मतलब किसी ना किसी का प्लस हो रहा होगा, लेकिन किसका भैया, नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का। पर मेरे पास तो नंबर ही नहीं था, तो let the required number be x, simple सी बात। अब उसका रेसिप्रोकल होगा वन बाय एक्स। अब उसने बोला सम करना है नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का, सम करना है नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का, तो सम किया मैंने नंबर का और उसके रेसिप्रोकल का, और मुझे यहां पर मिक्स्ड से इसको इंप्रॉपर में बना दिया। सर यहां से आपके पास कितना हो जाएगा, मैंने बोला सिक्सटी वन बाय थर्टी हो जाएगा। देखो ना, थर्टी इंटू टू सिक्सटी, सिक्सटी और वन सिक्सटी वन बाय थर्टी। जब मैंने पूरा इसको रिजोल्व किया तो यहां पर मेरे पास क्या बन गया, क्वाड्रेटिक बन गया। क्वाड्रेटिक आपको नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? अरे ये लिखो, ये देखो भैया क्वाड्रेटिक, ठीक है। तो ये आपके पास क्वाड्रेटिक बन गया। बस क्वाड्रेटिक बनाने के बाद मैंने यहां से फैक्टराइजेशन लगा दिया सीधा। मैं क्यों इतना बड़ा क्वाड्रेटिक लगाऊं भैया, दिल में यही उतर रहा होगा। लेकिन सर मान लो आपके पास अगर अभी नंबर ही नहीं आते तो, मैंने बोला कैसा? अरे सर नंबर नंबर मतलब कि ये नंबर ही नहीं आते तो अच्छा, मतलब एक्स की वैल्यूज नहीं आती। हाँ यार ये भी तो हो सकता था। तो पहले तो मेरे को क्या लगाना था, डिस्क्रिमिनेंट लगाना था अगर मैं क्वाड्रेटिक यूज करता तो, ठीक है। पर अभी ठीक है चल जाएगा। क्वेश्चन उस हिसाब के आते हैं कि आपके पक्का कहीं ना कहीं सॉल्व हो रहे होंगे, वरना वो एक लैंग्वेज यूज करता है। Is it possible to find the numbers? तो अब वो भैया क्या बोल रहा है, क्या ये पॉसिबल है, मतलब वो खुद श्योर नहीं है। यहां पर वो बोल रहा है भैया नंबर को निकालो, मतलब नंबर आएंगे।
लेकिन अगर नंबर नहीं आएंगे तो वो बोलेगा is it possible to find the number, तो उस केस में हम लोग फाइंड करेंगे डिस्क्रिमिनेंट और उसको बताएंगे कि हाँ भैया अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा आ रहा है तो वहां पर दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स पॉसिबल है, और अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट जीरो के बराबर आ रहा है तो दो इक्वल रूट्स पॉसिबल है, और अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो आ रहा है मतलब जीरो से छोटा मतलब कि नेगेटिव, तो वहां पर सर आपके रियल रूट्स पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है। ये चीज हम उसको बता देंगे, ठीक है, पक्का। अरे क्या बोल रहे हो किशोर सर, मजा आ रहा है, बस आगे लगा दो क्वेश्चन। मैंने बोला ठीक है भाई, इसका ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़े, चलो भैया चलो चलो चलो, बढ़ाओ बढ़ाओ बढ़ाओ, आगे बढ़ाओ। कैसे करना है जल्दी करो, कैसे करोगे इसको, थोड़ा पढ़ो जरा कि भैया करना कैसे हमें, पढ़ा क्या, ठीक है सर। तो अब जरा यहां पर समझो बात को, यहां पर अब मैं पढ़ाऊं एक बार, पढ़ाओ किशोर सर। हमको डिवाइड करना है 16 को दो पार्ट में, divide 16 into two parts such that twice the square of the larger part exceeds the square of the smaller part by 164। अब यहां पर आपके पास क्या है सिचुएशन, आपको डिवाइड करना है नंबर 16, एक 16 है उसको आपको कुछ ऐसे डिवाइड करना है जैसे कि दो पार्ट में, है ना, 16 को हमें दो पार्ट में ऐसे डिवाइड करना है जैसे कि twice the square of the larger part, twice the square of the larger part exceeds का मतलब होता है बढ़ा रहा है square of the smaller part को 164 से। तो यहां पर आपको क्या करना है, 16 को पहले डिवाइड करना रहेगा, ठीक है। लेट से कि यहां पर जो स्क्वायर वाला पार्ट है उसकी हम बात अभी नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ 16 को क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं दो पार्ट में, हम 16 को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। अच्छा, आपके पास और मेरे पास रुपए मिलाकर कितने हैं, 16 रुपीस हैं। आपके पास और मेरे पास पैसे मिलाकर कितने हैं, 16 रुपीस हैं। अगर मेरे पास दो रुपए हैं तो आपके पास कितने हुए सर, सिंपल सी बात है, 16 में से आपके माइनस कर दो, क्योंकि आपके और मेरे मिलाकर कितने हैं भैया, आपके और मेरे मिलाकर 16 रुपए हैं। अगर मैं बोल रहा हूं मेरे पास 2 है तो आपके पास सर 14 हो जाएंगे, आपके पास 14, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूं अगर मेरे पास मान लो 9 है तो आपके पास कितने हो जाएंगे सर, सिंपल सी बात, 16 में से 9 को माइनस कर दो मतलब 7। अच्छा ठीक है, अब मुझे थोड़ी ना मालूम है कि मेरे पास कितने हैं या वो लार्जर नंबर कितना है, तो हम लोग बोल के चल रहे हैं कि वो लार्जर नंबर आपके पास क्या है भैया, एक्स है। तो अब स्मॉलर नंबर क्या हो जाएगा सर, सिंपल सी बात है, 16 में से जो बचेगा वो होगा सर। 16 में से जब आप x को माइनस करोगे तब आपके पास क्या आ जाएगा, स्मॉलर नंबर आ जाएगा। बस ऐसे ही बात को ध्यान में रखते हुए अब इस क्वेश्चन को मैं बढ़ाता हूं, ठीक है।
अब इस क्वेश्चन को मैं जरा आगे बढ़ाता हूं। अब यहां पर बोलना क्या है कि हम लोग लार्जर नंबर को क्या ले रहे हैं, लार्जर नंबर को हम लोग x ले रहे हैं, ठीक है। अच्छा, तो स्मॉलर नंबर क्या हो जाएगा? बोले सर स्मॉलर नंबर हो जाएगा आपके पास 16 में से जो बचेगा। सर लार्जर नंबर आपके पास x है, तो सर स्मॉलर क्या हो जाएगा, 16 में से जो बचेगा। अरे भैया लार्जर नंबर मान लो मेरे पास 9 है, तो अब मेरे पास स्मॉलर क्या हो जाएगा सर, 16 में से जो आपने लार्जर नंबर को माइनस किया तो आपके पास स्मॉलर नंबर बचेगा 7। वही चीज हो रही है, ठीक है सर, ये वही चीज हो रही है। लेकिन इस पूरे गिवन कंडीशन के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, अब जरा कंडीशन को मैं लिखता हूं। देखो डिवाइड तो हमने 16 को कर दिया दो पार्ट में, ठीक है, such that twice the square of the larger part. भैया दो गुना करना है square of the larger part का, square of the larger part का दो गुना, समझो मतलब कि लार्जर पार्ट का स्क्वायर का दो गुना, twice of the square of the larger part, twice the square of the larger part, यही बोल रहा है twice the square of the larger part. ठीक है, यहां तक का क्वेश्चन हो गया अंकल। अब एक्सीड्स का मतलब होता है बढ़ा रहा है, मतलब एक्सीड्स किसको कर रहा है भैया, वो square of the smaller part. Exceeds कर रहा है किसको, square of the smaller part. Smaller part आपके पास ये है, ठीक है, इसको इसके स्क्वायर को है ना, एक्सीड द स्क्वायर है ना ऑफ द स्मॉलर पार्ट, ठीक है, बाय 164। अब वो इस वाले पार्ट को, अब वो इस वाले पार्ट को, छोटे पार्ट के स्क्वायर को वो 164 से क्या कर रहा है भैया, बढ़ा रहा है। एक्सीड्स का मतलब होता है बढ़ाना, एक्सीड्स का मतलब होता है बढ़ाना। किसको बढ़ा रहा है, square of the smaller part को। स्मॉलर पार्ट का स्क्वायर ये रहेगा, स्मॉलर पार्ट का स्क्वायर ये रहेगा, उसको हम लोग बढ़ा रहे हैं 164 से। अब आपको करना क्या है, यहां पर सिंपली आपको रखनी है सारी वैल्यूज और उठा के रख देना है और कर देना है काम को खत्म। ठीक है सर, एक काम करो ना सर, यहां पर आप ऐसे मत लिखो सर, अभी आपने यहां पर अगर लार्जर लिखा है ना, तो यहां पर सर आप क्या लिख दो, स्मॉलर लिख दो। मैंने बोला ठीक है भैया, ऐसे कर देता हूं, है ना, ऐसे कर देता हूं। अब आपके पास क्या हो जाएगा, टू लार्जर पार्ट आपके पास एक्स है, मतलब एक्स का स्क्वायर। यहां पर गलती क्या करते हैं हम लोग, यहां पर हम लोग गलती करते हैं कि हम लोग क्या करेंगे, twice the square of the larger part, मतलब कि दो गुना करेंगे लार्जर पार्ट का, फिर उसका स्क्वायर करेंगे। अरे भैया दो गुना करेंगे लार्जर पार्ट का, फिर उसका स्क्वायर करेंगे। ऐसे नहीं करना, वहां पर वो बोल रहा है दो गुना करना है square of the larger part, तो लार्जर पार्ट ये है, इसका स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा और उसका दो गुना करना है, ना कि दो गुना लार्जर पार्ट का स्क्वायर करना है। बात दोनों में फर्क है, ध्यान से रखना कि भैया हमारे पास दो गुना लार्जर नंबर का स्क्वायर नहीं लेना, हमें दो गुना करना है स्क्वायर ऑफ लार्जर नंबर का। इसमें और इसमें जमीन आसमान का अंतर है। फिर से समझाता हूं क्योंकि समझ में आना चाहिए तभी मजा आएगा, ऐसे मजा नहीं आएगा, है ना। मैं भी जानता हूं कि आप अगर मेरी वीडियो देख रहे हो तो भैया समझ में आना चाहिए, ठीक है। मेरा कहने का मतलब है कि हमको यहां पर दो गुना लार्जर पार्ट का स्क्वायर नहीं करना, हमें लार्जर पार्ट का स्क्वायर करना है और फिर उसका दो गुना करना है। भाई इसमें और इसमें फर्क ही आ जाएगा कि ये फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा और ये टू एक्स स्क्वायर है। तो देख रहे हो आप लोग फर्क कितना है, ठीक है सर। सर बात को गहराई से समझ गए, अब आप आगे बढ़वाओ जरा। तो अब मैंने बोला अब मैं क्या आगे बढ़वाऊं, अब तो आप ही को आगे बढ़ाना पड़ेगा। बोले ठीक है सर। सर दो गुना कर दिया, लार्जर पार्ट हमारे पास एक्स है तो उसका स्क्वायर कर दिया is equals to smaller part sir हमारे पास 16 माइनस एक्स है, उसका स्क्वायर कर दिया प्लस 164 ले लिया। डन है सर। सर मजा आ रहा है भयंकर तरीके का। मैंने बोला अभी तो और आएगा, इसको सॉल्व तो करो। बोले ठीक है सर। सर ये हो गया two x square plus a minus b का whole square, a minus b का होल स्क्वायर। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? बोले sir a square plus b square minus two a b, एकदम बच्चों की तरह, अरे एकदम बच्चों की तरह, प्लस में 164। Okay done sir. Two x square is equal to sir 16 का स्क्वायर बोले तो 16 इंटू सिक्सटीन करना पड़ेगा, मतलब 256 हो जाएगा, plus x square minus thirty two x plus में 164। ओके डन। अब इन सबको आप लोग लेफ्ट साइड में लेके आओ जरा, तो ये हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, देखो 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 टू एक्स स्क्वायर, ठीक है सर, माइनस में एक्स स्क्वायर, ठीक है सर, सर प्लस में वन थर्टी टू एक्स, ठीक है सर, सर 256 और 164 बोले तो कितना, मैंने बोला मैंने भी कभी ऐड नहीं किया जहां तक है, तो डेढ़ सौ अगर अपन इसको दे दें तो ये 400, ठीक है, 414 और 420, 420 होगा भैया यहां पर, देखो ना, ओहो क्या गड़बड़ है, है ना। तो यहां पर आपके पास कितना हो गया, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व और ये फोर ट्वेंटी, बिल्कुल आगे बढ़ाए, आगे बढ़ाओ सर। तो यहाँ पर आपके पास ये equation बन गई। अब 256 और 164 आपके पास 420 लेफ्ट साइड लेके आओ तो माइनस में 420 बराबर zero. Sir two x square minus x square हो गया x square plus thirty two x minus four twenty बराबर कितना हो जाएगा आपके पास, जीरो हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ाए जरा क्वेश्चन को, आगे बढ़ाओ। तो अब आपके पास क्या करना है, आपके पास हो गई equation x square plus thirty two x minus four twenty बराबर जीरो। क्या माने? बोले सर फैक्टराइजेशन से का ही मायना। तो मैंने बोला ठीक है फैक्टराइजेशन लगा लो, फैक्टराइजेशन ही लगा लो। लेकिन हम लोग ऐसा कुछ करके चलते हैं कि फैक्टराइजेशन बहुत यूज कर लिया, अब हम लोग क्वाड्रेटिक यूज कर लें क्या? बोले ठीक है सर। तो by using quadratic formula, quadratic formula के हिसाब से आपके पास क्या हो जाएगा सर, पहले हम लोग डिस्क्रिमिनेंट निकाल लें क्या? मैंने बोला ठीक है कुछ भी कर लो, डायरेक्टली वहां पर क्वाड्रेटिक में भी निकाल लो, कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास कहीं ना कहीं से तो आ जाएगा। ठीक है सर, सर डिस्क्रिमिनेंट आ जाएगा बी का स्क्वायर, बोले तो सर 32 का स्क्वायर करना पड़ेगा इस बार, माइनस फोर ए तो चलो ठीक है वन है, और सर सी बोले तो हमारे पास माइनस में 420 है। ठीक है देखते सर, तो देखो 32 का अगर अब हम लोग स्क्वायर की बात कर रहे हैं तो टू टू जा फोर, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, तो ये हो गया आपके पास 1024 माइनस और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। ठीक है, फोर टू जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन और एक जीरो। क्लियर हो गई बात, क्लियर हो गई। अब 1680, ठीक है सर, सर ये हो गया चार, ये हो गया दस, ये हो गया सात, ये हो गया टू सेवन जीरो फोर। कितना हो गया भैया 2704। थोड़ा जल्दी से एक बार चेक करो, जल्दी जल्दी जल्दी। कितना हो गया हमारे पास? बोलो सर 2704। आगे बढ़े क्या? बोले सर ठीक है। क्या करना है अब हमको? आगे बढ़ना है। तो जैसे ही अब हम लोग आगे बढ़े तो हमारे पास डिस्क्रिमिनेंट तो आ गया, और हम लोग ये समझ गए कि सर जो हमारा डिस्क्रिमिनेंट आया ना वो ग्रेटर देन जीरो आया। जैसे ही आपको ये पता चला कि डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा है तो यहां पर आपके पास ये हो गया कि आपके पास दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स पक्का, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स पक्का। अरे सिंपल बात है, है ना, दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स आपके पास यहां से बिल्कुल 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 पक्का है। ठीक है सर, अब सीधा सीधा क्या लगाना है हमें, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाना है, तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा लेते हैं। चलो यही लगा दूं क्या, ये लगा दूं सर।
ठीक है, ठीक है सर। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? क्वाड्रेटिक फॉर्मूला होता है सर हमारे पास x बराबर माइनस का b plus minus root of b square minus four a c whole upon में टू ए। क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई सर। ए बी और सी की वैल्यू उठा के डाल देते हैं। देखो भाई x बराबर माइनस लगाओ, b आपके पास कितना है sir thirty two plus minus root of two seven zero four whole upon में टू इंटू ए, मतलब ए तो हमारे पास कितना है वन ही है। ठीक है सर। अब आपके पास x कितना हो जाएगा? बोले सर माइनस में thirty two plus minus root of two seven zero four कितने का होता है? जहां तक है ये फिफ्टी टू का होता है। अगर श्योर नहीं हो तो आप क्या करना, ऐसे करके मालूम ही आपको क्या करना है। बोले हाँ सर। चलो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर, ठीक है, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा टू सेवन जा फोर्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, है ना। समझ गए ना बात को भैया? ठीक है सर, समझ गया बढ़िया तरीके से। तो चलो टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है सर। सर टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन, बोले ठीक है सर। अब क्या करूं सर? तो मैंने बोला थर्टीन से जाएगा ये, ये कैसे जाएगा? थर्टीन थर्टीन और थर्टीन वन, ठीक है। अब आपके पास अगर रूट के अंदर दो लोग होते तो उसका एक बाहर आ जाता है और रूट खत्म हो जाता है, ठीक है सर। रूट क्या हो जाता है? मर जाता है, इसका एक बाहर, इसका एक बाहर, तो टू टू थर्टीन, है ना, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स टू जा कितना हो जाएगा आपके पास फिफ्टी टू। बिल्कुल करेक्ट बोल रहा था मैं, कितना फिफ्टी टू। होल अपॉन में कितना हो जाएगा आपके पास टू हो जाएगा। तो x बराबर कितना आ जाएगा आपके पास माइनस में thirty two plus minus fifty two. तो इसको हम लोग एक बार प्लस में ले लेंगे और एक बार हम लोग कितने में ले लेंगे, माइनस में ले लेंगे। चलो जल्दी से लेके दिखाओ, आप ही लोग ही लो, आजा भाई। तो x हमारे पास एक बार हो जाएगा माइनस में थर्टी टू प्लस में फिफ्टी टू होल अपॉन में टू, और वहीं एक x हो जाएगा हमारे पास माइनस में थर्टी टू माइनस में फिफ्टी टू होल अपॉन में टू। क्लियर हो गई बात? एकदम बढ़िया तरीके से बेहतरीन।
तो चलो x अब आपके पास कितना आ गया? बोले सर 8 यहां से बचा और 18 और अब क्या सर हमारे पास 20 बाय दो, बोले तो 10। ठीक है सर। सर यहां का तो निकालो ही मत। मैंने बोला क्यों? बोले सर आने ही नहीं वाला, माइनस में 84 बाय टू हो जाएगा ना सर, मतलब कि माइनस में 42, तो सर x बराबर माइनस का 42 हम लोग लेंगे ही नहीं। अच्छा क्यों नहीं लेंगे सर? यहां पर आपके पास अगर देखा जाए तो आपके पास सर डिवाइड करना 16 को कुछ अच्छे तरीके से कि आपके पास एक नंबर हो जाए 16 और दूसरा हो जाए 16 माइनस एक्स। सर ये वाला नंबर पॉसिबल है, लेकिन ये कैसे पॉसिबल होगा माइनस में 42? नहीं सर बिल्कुल नहीं, नहीं सर नहीं ले पाऊंगा। तो बस x बराबर आपके पास 10 आ गया, लेकिन आपको निकालना क्या था, आपको डिवाइड करना था, तो एक नंबर तो हो जाएगा हमारे पास 10 और दूसरा हो जाएगा हमारे पास 6। ठीक है, लिख देना लास्ट में, hence the larger number is 10 and the smaller number is 6 respectively. हो गया क्या? जल्दी से देख लो एक बार, देख लिया? आगे बढ़ ले, आगे बढ़ते सर। तो जैसे ही हम लोग आगे बढ़े तो आगे हमारे पास नए क्वेश्चन आ खड़े। अब नया क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक बार जल्दी से पढ़ना पड़ेगा। पढ़ो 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 पढ़ो, जल्दी से पढ़ो। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पढ़ो। पढ़ लिया? हाँ सर पढ़ लिया। और अगर नहीं पढ़ा तो एक बार वीडियो को पॉज कर लेना, वीडियो को पॉज करके पढ़ो, फिर समझ में आएंगी चीजें। चलो मैं पढ़ाता हूं अब, ठीक है sir. Sir the sum of the square of the two positive integer is 208, मतलब कि कहीं ना कहीं सम हो रहा होगा स्क्वायर ऑफ दो पॉजिटिव इंटीजर का, जो, जो हमको कितना मिल रहा है उसका सम 208 मिल रहा है, ठीक है। If the square of the larger number is 18 times the smaller number, square of the larger number, larger number का जब हम स्क्वायर करेंगे तो हमको 18 टाइम्स मिलेगा स्मॉलर नंबर के। अब हमें नंबर्स को फाइंड करना है। बहुत ही ज्यादा आसान क्वेश्चन है, बस अगर एक बार लैंग्वेज समझ गए ना क्वेश्चन की तो सही बता रहा हूं कि क्वेश्चन का खेल लगा दोगे आप लोग, क्वेश्चन का आप लोग खेल लगा दोगे अगर एक बार लैंग्वेज समझ गए तो, ठीक है sir. Sir the sum of the square of the two positive integer is 208। हमको इस लाइन में तो पहले तो कुछ भी नहीं पता चला, लेकिन जब और आगे पढ़ा तो वो पता चला अगर हम लोग स्क्वायर करते हैं लार्जर नंबर का तो वो 18 टाइम्स हो जाता है स्मॉलर नंबर के। भैया हमारे पास लार्जर नंबर तो तब निकलने वाला है जब हमारे पास स्मॉलर नंबर आने वाला है। क्या अभी आपके पास स्मॉलर नंबर है? बोले सर अभी तो स्मॉलर नंबर नहीं है। तो ठीक है, तब तक आपका स्मॉलर नंबर नहीं होगा जब तक आपका लार्जर नंबर भी नहीं होगा, ठीक है। तो sir square of the larger number is 18 times the smaller number. तो सर ऐसे तो फिर हम लोग कैसे फाइंड कर पाएंगे नंबर्स को? तो लेट दी स्मॉलर नंबर भी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, क्या बोल दोगे भैया? Let the smaller number be x, ठीक है। तो लार्जर नंबर आपके पास क्या हो जाएगा सर? वो बोल रहा है कि भैया स्क्वायर करो लार्जर नंबर का, ठीक है, लो स्क्वायर करा लार्जर नंबर का, स्क्वायर करा लार्जर नंबर का, तो वो बराबर होगा 18 टाइम्स दी स्मॉलर नंबर के, 18 टाइम्स दी स्मॉलर नंबर के, मतलब जो कि x है, 18 टाइम्स दी स्मॉलर नंबर जो कि आपके पास क्या है, x है, ठीक है। अब आपको बोल रहा है सम करना है square of two positive integer, sum करना है square of two positive integer. एक तो हमारे पास स्क्वायर में क्या है, लार्जर नंबर है। अब मैं स्मॉलर नंबर का भी अगर स्क्वायर निकालूं तो वो कितना आएगा? बोले सर अगर आप स्मॉलर नंबर का स्क्वायर निकालना चाह रहे हो तो वो तो सर अगर आपके पास स्मॉलर नंबर x है तो स्मॉलर नंबर का स्क्वायर x स्क्वायर कहलाएगा, ठीक है। अब according to given condition, given condition के हिसाब से देखो जरा क्या बोल रहा है sir, sum of the square of two positive integer is 208। क्या बोल रहा है भैया? Sum of the squares of two positive integer, two positive integers is 208, ठीक है सर, है ना, इतना क्लियर हो गया? बोले सर भयंकर तरीके से, मतलब कि भैया सम करना है squares of the two positive integer का, दोनों पॉजिटिव इंटीजर के स्क्वायर आपके पास तैयार है। अरे देखो ना, एक तो ये है और दूसरा ये है, ठीक है सर, और उसका क्या करना पड़ेगा, सम करना पड़ेगा, मतलब कि लार्जर नंबर का स्क्वायर प्लस स्मॉलर नंबर का स्क्वायर, ठीक है, और वो आपको कितना दे रहा है, वो आपको दे रहा है भैया 208, ठीक है, ठीक है सर। लार्जर नंबर का स्क्वायर आपके पास 18x है, स्मॉलर नंबर का स्क्वायर आपके पास एक्स स्क्वायर है, और बराबर में कितना हो गया आपके पास 208। सर ये अच्छा नहीं लग रहा, मैंने बोला क्यों, इसको चमकाऊं क्या? बोले नहीं सर चमकाऊं मैं, अरेंज कर दो, रीअरेंज। ओके सर, रीअरेंज जैसे ही मैंने इसको किया तो एक्स स्क्वायर पहले एटीन एक्स बाद में, टू जीरो एट लेफ्ट साइड में, और बरोबर में आ जाओगे जीरो। ओके सर, डन है सर। मैंने बोला अभी तो और क्वेश्चन बाकी है, अभी तो और बाकी है। यहां पर जब हम लोग बात करेंगे आगे की, तो आगे हमारे पास इसको उठाना पड़ेगा। बोले ठीक है सर, उठाया तो x square plus eighteen x minus two zero eight बराबर जीरो। ठीक है सर, ये हो गया वन और ये हो गया टू जीरो एट। सर एलसीएम लेना पड़ेगा, ठीक है, ये निकाला एलसीएम टू जीरो एट का। सर टू वन जा टू, जीरो का जीरो और सर टू फोर जा एट, सर टू फाइव जा टेन और टू टू जा फोर, सर टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सर टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स और सर थर्टीन वन जा थर्टीन। सर हमें चाहिए है एटीन, हमें चाहिए कितना एटीन। सर एटीन आएगा कैसे? तो टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन और थर्टीन से एटीन नहीं आता, तो थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, टू टू जा फोर, टू जा एट। अब ट्वेंटी सिक्स में से जब आप एट को माइनस करोगे तो एटीन आता है, भयंकर तरीके का आता है सर, भयंकर तरीके का आता है। आ जाओ, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस, हम एटीन को लिख रहे हैं ट्वेंटी सिक्स माइनस एट, ठीक है, ठीक है सर, तो हो गया आपके पास x square plus twenty six x minus eight x minus two zero eight बराबर कितना हो जाएगा हमारे पास, जीरो हो जाएगा। ठीक है सर, यहां से लेकर यहां तक की जब आप बात करोगे तो x बाहर आ रहा है, निकालो तो सर हो जाएगा x प्लस में ट्वेंटी सिक्स। सर यहां से लेकर यहां तक की बात करोगे तो माइनस में एट कॉमन आ रहा है, अंदर बच जाएगा x प्लस में ट्वेंटी सिक्स बराबर जीरो। अब ट्वेंटी सिक्स इंटू एट करके देख लेना, आपको टू जीरो एट ही मिलेगा। अरे देखो ना, twenty six into eight, eight five जा फोर्टी, एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट टू जा सिक्सटीन और ट्वेंटी। ठीक है सर, सिंपल वाली बात है ये तो। मैंने बोला हाँ। अब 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 देखो सर, ये हो गया x प्लस ट्वेंटी सिक्स, ये हो गया x प्लस ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, तो ये तो आ गए सर एक जैसे आदमी लोग। अब x माइनस एट हो गया, दोनों को काय के बराबर कर दो आप, जीरो के बराबर कर दो। अब एक बार x प्लस ट्वेंटी सिक्स को जीरो के इक्वेट करो, एक बार x माइनस एट को जीरो के इक्वेट करो, तो देखो क्या आता है। ठीक है सर, सर ये किया x प्लस ट्वेंटी सिक्स बराबर जीरो और ये किया सर हमने x माइनस एट बराबर जीरो। सर प्लस का ट्वेंटी सिक्स जब राइट साइड में जाएगा तो x की वैल्यू माइनस ट्वेंटी सिक्स लाएगा, जो कि हम मना कर देंगे लेने से, जो कि हम मना कर देंगे लेने से। और सर एक x की वैल्यू एट लाएगा, उसको हम हाँ बोल देंगे, इसको हम मना बोल देंगे, बोलेंगे चल निकाल और तू आजा भैया, तू आजा, क्योंकि तू पॉजिटिव लगता है, तू पॉजिटिव लगता है, तू नेगेटिव लगता है, तू दूर रह, तू नेगेटिव है तू दूर रह, तू पॉजिटिव है तू आजा। ठीक है सर। सर मैंने बोला यस, बोले सर अब क्या करना पड़ेगा, व्हाट नेक्स्ट, तो मैंने बोला इंतजार करना पड़ेगा और आपके पास फाइंड द नंबर्स, ठीक है। तो स्मॉलर आपके पास कैसे आ जाएगा सर? स्मॉलर तो x है, इसका मतलब स्मॉलर x है तो सीधा सीधा स्मॉलर नंबर आ गया ना। बोले हाँ सर, स्मॉलर नंबर हमारे पास x है तो वो तो सीधा सीधा हमारे पास कितना आ गया? बोले सर 8। लेकिन सर लार्जर का स्क्वायर 18x है, लार्जर का स्क्वायर 18x है। समझो समझो समझो, लार्जर नंबर का स्क्वायर आपके पास 18x है, तो x की जगह पे मैं क्या डाल दूंगा? बोले सर 8 डाल दोगे, ठीक है। तो लार्जर नंबर का स्क्वायर है ना, कितना हो जाएगा? बोले सर 324 लग रहा है मेरे को तो। अरे भैया 18 का टेबल नहीं पड़ा क्या? बोले सर पड़ा है, एट एट जा सिक्सटी फोर, एट वन जा एट, और कितना हो जाएगा हमारे पास? 324 नहीं, देखो एट एट जा सिक्सटी फोर, एट वन जा एट, और आपके पास 144। How much? 144। अब सर जैसे ही स्क्वायर यहां से हमने टाटा बाय बाय किया, जैसे ही हमने स्क्वायर को यहां से टाटा बाय बाय किया, सर यहां पर आके रूट लग गया, तो सर लार्जर नंबर आ जाएगा यहां से। अच्छा सर प्लस माइनस क्यों नहीं लगाया? मैंने बोला लगाने का मतलब ही नहीं है। मान लो आपने प्लस माइनस रूट ऑफ 144 लगाया तो वो आपको प्लस माइनस 12 देगा। सर अगर ये माइनस ट्वेल्व हम लोग लेते हैं तो वो लार्जर कहलाएगा क्या? बोले नहीं सर, वो तो स्मॉलर से भी छोटा है, ऐसे तो माइनस में है। तो सर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग वो चीज नहीं लेंगे जो हमें परेशानी रहती है, ठीक है। तो सर लार्जर नंबर सीधा सीधा कितना आ गया 12, और स्मॉलर नंबर सीधा सीधा कितना आ गया सर 8। It's clear to you? Okay sir done. Larger smaller कितना आ गया हमारे पास 8, और लार्जर कितना आ गया हमारे पास 12। बस इतना ये एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो प्यारा वाला, ताकि चीजें समझ में आ जाए। जल्दी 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 हो गया। बोले सर भयंकर तरीके का हो गया, आप तो आगे भयंकर तरीके से बढ़ सकते हो। मैंने बोला ठीक है यही करता हूं, अब आगे बढ़ता हूं। चलो अब आगे आपको लगा के दिया मैंने नया क्वेश्चन। लो भैया खेलो इसके साथ जरा, खेलो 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 खेलो। बोले ठीक है सर खेल लेते हैं, मजा आ रहा है सर खेलने में। तो चलो जैसे ही आपने इसके साथ खेला तो इसने आपके साथ खेला, क्योंकि इसने आपको शायद उलझा दिया कहीं ना कहीं पे। बोले हाँ सर आपकी जरूरत पड़ेगी। मैंने बोला भैया ऐसे तो अगर हर क्वेश्चन में मेरी जरूरत पड़ेगी तो हर क्वेश्चन मेरे बिना अधूरा रह जाएगा। वो बात अलग है कि चलो ठीक है मैं आपको सारी कंसेप्ट बता दूंगा, लेकिन आप कब यूज करोगे भैया कंसेप्ट को? बोले हाँ सर, उसके लिए तो भाई टेंशन वाली बात है ये तो सर, ये तो टेंशन वाली बात हो गई, टेंशन मजनू टेंशन। हम्म, हम्म, चलो अब पढ़ते क्वेश्चन को। सर जो डिनोमिनेटर है ना फ्रैक्शन का, सर कहीं ना कहीं अपने पास क्या है, एक फ्रैक्शन है, ठीक है। अब डिनोमिनेटर है ना जो फ्रैक्शन का, वो एक ज्यादा है और दो गुना है न्यूमरेटर के। ओके सर, अगर सम करते हैं हम लोग फ्रैक्शन का और उसके रेसिप्रोकल का, तो वो हमको कुछ इतना लाके देता है। पहले तो ना मुझे ये अच्छा नहीं लगता, तो मैं इसको पहले क्या कर रहा हूं भैया, इसको पहले अच्छे से लिख रहा हूं। अब सर 21 इंटू टू कितना हो जाएगा, 42, 42 और हो जाएगा 52, 52 और हमारे पास 58 बाय 21। सबसे पहले तो आप ना इसको सॉर्ट आउट किया करो, क्योंकि ये जो चीजें हैं ना ये अच्छी नहीं लगती। कितना हो जाएगा हमारे पास 58 बाय 21, ठीक है सर। अब हमें फ्रैक्शन को फाइंड करना है, चलो आ जाओ। सर कोई भी फ्रैक्शन अगर बनता है, यहां पर समझाता हूं कि कोई भी फ्रैक्शन अगर आपके पास बनता है तो वो कैसे बनता है, बोले सर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से। हाँ जी, कैसे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से, ठीक है। आपके पास दोनों ही नहीं है, आपके पास दोनों ही नहीं है, ठीक है। तो आपको वो बोल रहा है लेकिन कि जो उसका डिनोमिनेटर है ना, किसका भैया, फ्रैक्शन का, वो एक ज्यादा है और दो गुना है किसके, न्यूमरेटर के। एक ज्यादा और दो गुना न्यूमरेटर के, मतलब डिनोमिनेटर तब तक पता नहीं चलेगा जब तक आपको न्यूमरेटर नहीं पता चलेगा, क्योंकि डिनोमिनेटर फ्रैक्शन का बोल रहा है कि वो एक ज्यादा है और दो गुना है न्यूमरेटर के। तो let the numerator be x, let the numerator of fraction be x. तो न्यूमरेटर को हमने जैसे ही एक्स माना तो डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, and the denominator of fraction. बहुत ज्यादा ध्यान से भैया, डिनोमिनेटर का क्या बोल रहा है फ्रैक्शन का, कि वो एक ज्यादा है, एक ज्यादा है और दो गुना है न्यूमरेटर का, एक ज्यादा है और दो गुना है न्यूमरेटर का, तो न्यूमरेटर का ट्वाइस और एक ज्यादा। समझना बात को, one more than twice the numerator, twice the numerator और एक ज्यादा, one more than twice the numerator, one more than twice the numerator. ठीक है सर, समझ गया। अब सर इनके हिसाब से फ्रैक्शन कैसे बनेगा? अरे भैया फ्रैक्शन तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर ही तो बनाता है, तो न्यूमरेटर ऊपर आता है और डिनोमिनेटर उससे नीचे ही चिपक के रहता है। ठीक है सर। सर न्यूमरेटर बोले तो हमारा x और सर डिनोमिनेटर बोले तो टू एक्स प्लस वन।
ठीक है सर, बात तो हो गई खत्म, आगे बढ़ाओ सर। तो समझो फ्रैक्शन तो हो गया, अब वो बोल रहा है कि हमको क्या करना है, सम करना है फ्रैक्शन का और उसके रेसिप्रोकल का। फ्रैक्शन तो निकल गया, अब उसका रेसिप्रोकल भी निकालो। किसका? रेसिप्रोकल ऑफ फ्रैक्शन। ठीक है सर, तो सर फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा? बोले सर कोई भी चीज अगर वन बाय टू है तो उसका रेसिप्रोकल टू बाय वन हो जाएगा। मतलब जो न्यूमरेटर था अब वो डिनोमिनेटर, जो डिनोमिनेटर था अब वो न्यूमरेटर, मतलब कि sir two x plus one upon x. अच्छा, और सर गिवन कंडीशन के हिसाब से, अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन क्या लिखोगे? सीधा अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन। क्या सर सम करना है फ्रैक्शन का और उसके रेसिप्रोकल का, मतलब कि ये लो भैया फ्रैक्शन का सम करना है हमको रेसिप्रोकल ऑफ फ्रैक्शन के साथ, तो हमको कितना मिल जाएगा? बोले सर हमको मिल जाएगा 58 बाय 21। अब चलो भैया फ्रैक्शन तो आपके पास तैयार है, फ्रैक्शन तो आपके पास तैयार है और रेसिप्रोकल फ्रैक्शन का भी तैयार है, two x plus one by x, और टोटल हमको कितना मिल जाएगा 58 बाय 21। अब इसको क्या करना है, इसके साथ खेलना पड़ेगा सर। तो चलो इसको हम लोग ना यहां पर लेके चलते हैं। यहां पर आपको मस्त सा मैं क्वाड्रेटिक बना के देता हूं और फिर अपन लोग बात करते हैं। X अपॉन में two x plus one plus two x plus one upon में x is equals to fifty eight by twenty one is equals to fifty eight by twenty one. ठीक है सर। अब, अब सर x का मल्टीप्लाई इसके साथ जैसे ही आप करोगे तो आपके पास कितना हो जाएगा सर, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, टू एक्स प्लस वन का मल्टीप्लाई जैसे ही टू एक्स प्लस वन के साथ करोगे तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर होल अपॉन में x का मल्टीप्लाई जैसे ही आप टू एक्स प्लस वन के साथ करोगे तो ये हो जाएगा सर x इंटू में टू एक्स प्लस वन बराबर हो जाएगा सर आपके पास फिफ्टी एट अपॉन में ट्वेंटी वन। आगे बढ़ो सर, तो ये हो जाएगा आपके पास x square plus a plus b का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा a square plus b square plus two a b. ठीक है, ठीक है सर, होल अपॉन में x का मल्टीप्लाई जब आप इसके साथ करोगे तो टू एक्स स्क्वायर प्लस आपके पास x बरोबर कितना, Fifty eight by twenty one. Simple लग रहा है मेरे को तो, मेरे को बहुत ज्यादा मजा आ रहा है ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने में। बोले क्यों नहीं आएगा किशोर सर, दिक्कत तो हमें होगी। मैंने बोला कहां हो रही है, एक्स का स्क्वायर करो सिंपल और टू एक्स का स्क्वायर करो, बोले four x square plus one plus four x whole upon में कितना हो जाएगा two x square plus x, fifty eight by twenty one. Sir x square और फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा हमारे पास फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus four x plus one whole upon में two x square plus x fifty eight by twenty one. बोले सर अब बीच बीच में थोड़ी स्टेप्स खाओ। मैंने बोला नहीं यार, अगर मैं स्टेप्स खा दूंगा तो हो सकता है वहां पर बैठा कोई बच्चे को दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए मैं कभी स्टेप्स नहीं खाता, ठीक है। सर ट्वेंटी वन का मल्टीप्लाई कर दो इसके साथ, इस पूरे के साथ, और sir two x plus x का मल्टीप्लाई कर दो फिफ्टी एट के साथ, सिंपल। हाँ सर भयंकर। सर ये हो जाएगा one zero five x square plus आपके पास हो जाएगा ये एट्टी फोर एक्स प्लस आपके पास ट्वेंटी वन। क्लियर हो गया, भयंकर क्लियर हो गया सर। सर यहां पर आपके पास हो जाएगा वन जीरो नहीं one one six plus fifty eight x, समझ गए। अब इन सबको राइट साइड में लेके जाओ, मतलब कि आपके पास कितना हो जाएगा one one six x square minus one zero six one zero five x square, ठीक है, प्लस में फिफ्टी एट एक्स माइनस में एट्टी फोर एक्स माइनस में ट्वेंटी वन बराबर जीरो में बन गया हीरो। सर 116 एक्स स्क्वायर में से 105 एक्स स्क्वायर जब माइनस होगा तो यहां पर आपके पास बच जाएगा सर कितना 11 एक्स स्क्वायर। अरे बोलो जल्दी <clears throat> बचेगा कि नहीं बचेगा? बोले सर भयंकर तरीके का बचेगा। तो यहां पर आपके पास बच गया 11 एक्स स्क्वायर। अब 58 और 84 से डील करो, कितना आ जाएगा? बोले सर देखो 84 माइनस 58 सर 7 बचेगा, सर 14 हो जाएगा, 6 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, सर कितना बच जाएगा यहां पर 26, ठीक है, <coughs> माइनस में 26x और आपके पास बच जाएगा माइनस में 21 बराबर कितना जीरो। एक बार जल्दी से चेक करो, बन गया eleven x square minus twenty six x minus में ट्वेंटी वन। अब बताओ जल्दी से फैक्टराइजेशन या फिर स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म। बोले सर दोनों तो एक ही है, दोनों तो एक ही है सर, फैक्टराइजेशन बोल दो या स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म बोल दो, एक ही बात है सर। हम तो खेलेंगे इस बार क्वाड्रेटिक से। कैसे सर? क्वाड्रेटिक से। आ जाओ भैया, क्वाड्रेटिक से ही खेलते हैं हम लोग, ठीक है। फॉर्मूले लगा रहा हूं मैं। अब आपके पास by using quadratic formula, quadratic formula क्या बोलता है आपके पास? क्वाड्रेटिक फार्मूला बोलता है कि पहले डिस्क्रिमिनेंट निकालो, लेकिन उससे भी सेल पहले आप लोग इसको कंपेयर करो, a x square plus b x plus c बराबर जीरो से। तो ए की वैल्यू सीधी सीधी कितनी आ गई? इलेवन। बी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास? माइनस में ट्वेंटी सिक्स। और सी की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास? माइनस में ट्वेंटी वन। तो सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे? डी फॉर डॉग नहीं, डी फॉर डिस्क्रिमिनेंट। और डिस्क्रिमिनेंट में डी बराबर हो जाएगा आपके पास बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, ठीक है सर। तो बी का स्क्वायर करना है मतलब कि माइनस ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर करना है, माइनस फोर ए आपके पास कितना है? बोले सर इलेवन है, और सी आपके पास माइनस में ट्वेंटी वन है। इसको जल्दी से सॉल्व करो भाई। सॉल्व किया? बोले सर किया। सर ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर जो बताए सर बात याद नहीं है, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर याद नहीं है, तो मैंने बोला निकाल लेते हैं। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और आपके पास फिफ्टीन, सर सिक्स टू जा ट्वेल्व और टू टू जा फोर और फाइव, ठीक है सर फाइव सेवेंटी सिक्स होता है। मैंने बोला भाई भाई सिक्स सेवेंटी सिक्स होता है, सिक्स सेवेंटी सिक्स, ठीक है six seventy six, minus minus plus हो जाएगा। अब आपके पास forty four into twenty one रहेगा, कितना रहेगा? फोर्टी फोर इंटू ट्वेंटी वन। यहाँ तो फिर एक काम करो, फोर फोर जा फोर, फोर टू जा एट, एट्टी फोर और इलेवन, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, इलेवन एट जा एट्टी एट, एट्टी एट और आपके पास टू नाइन्टी टू, ठीक है नाइन टू फोर। चेक कर लेना एक बार भाई, आपके पास जैसे ही आपने फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट किया, eight into eleven, eleven four जा फोर्टी फोर, इलेवन एट जा एट्टी एट, एट्टी एट और आपके पास नाइन्टी टू, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद डिस्क्रिमिनेंट आपको ऐड अप करना होगा, तो यहां से आपको मिल जाएगा दस और यहां से आपको मिल जाएगा दस और यहां से आपको मिल जाएगा नौ छः पंद्रह और सोलह, ठीक है सिक्सटीन हंड्रेड। अब आपको ये कैसा लग रहा है? बोले सर भयंकर लग रहा है, बढ़िया लग रहा है। अरे मैंने बोला ऐसे नहीं भाई, आपको ये कैसा लग रहा है का मतलब है कि आपको जब यहां पर आप बात करोगे डिस्क्रिमिनेंट की तो वो क्या आएगा? बोले सर वो तो सिंपल सी बात है, ग्रेटर देन जीरो आ रहा है। मैंने बोला हाँ, कितना आ रहा है सर? ग्रेटर देन जीरो आ रहा है। तो सिंपल सी बात, डिस्क्रिमिनेंट यहां पर ग्रेटर देन जीरो आया, मतलब यहां पर हमें दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स पक्का मिलेंगे। ठीक है, ठीक है सर। आगे की बात, अब हमको निकालने पड़ेंगे वही हमारे क्या रूट्स प्यारे वाले। तो आ जाओ, बाय यूजिंग हमारा प्यारा वाला क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। ठीक है, ठीक है। तो x बराबर माइनस में b plus minus root of b square minus four a c whole upon में टू ए। ठीक है, तो x बराबर कितना हो जाएगा, माइनस में b बोले तो twenty six plus minus root of sixteen hundred whole upon में टू इंटू ए आपके पास ट्वेंटी टू। ठीक है, तो अब आपको एक बार इसको प्लस में लेके चलना है और एक बार आपको इसको माइनस में लेके चलना है, और ले लोगे जब आप तो क्या हो जाएगा, बोले सर x हो जाएगा आपके पास, इतने बड़े बड़े एरो काफी नहीं है यार, छोटा सा एरो हो जाएगा तो वही हमारे लिए सफिशिएंट रहेगा। ठीक है, तो x की बात अगर करें तो 26 प्लस आपके पास ये कितना हो जाएगा 40, क्योंकि 4 4 या 16 होता है, ये आपके पास हो जाएगा 40 होल अपॉन में 22, तो आपके पास x आ जाएगा यहां से 66 अपॉन में 22। ठीक है, कितना आ जाएगा सर 66 अपॉन में 22, 11 से काटो, 11 टू जा 22, 11 सिक्स जा 66, 2 थ्री जा 6, तो x कितना आ गया हमारे पास 3 आ गया यहां से, x कितना 3। अब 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 जरा इसके लिए देखते हैं, यहां के हिसाब से अगर हम लोग x निकालें तो 26 माइनस फोर्टी होल अपॉन में 22, जो कि कितना दे देगा थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद यहां से माइनस में 14 दे देगा। सर सीधी बात, इसको तो नेग्लेक्ट ही कर दो, x बराबर 3 बढ़िया आदमी लग रहा है, x बराबर 3 बढ़िया आदमी लग रहा है। मैंने बोला अच्छा ऐसा क्यों? बोले सर समझो, आपके पास फ्रैक्शन कैसे बनता, आपको फ्रैक्शन फाइंड करना है यहां से। ठीक है भैया, फ्रैक्शन बनता आपका रेसिप्रोकल और न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से। ठीक है, हेंस द फ्रैक्शन इज, लिख लो सर यहीं पे ही लिख लो, ठीक है, थोड़ा छोटा कर दिया तो दिक्कत तो नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। Hence the required fraction is कितना? देखो आपके पास फ्रैक्शन क्या था, x upon two x plus one था, x आपके पास कितना, तीन, ठीक है, तो थ्री टू जो six by seven, three by seven. एक बार जल्दी से चेक करो भैया कि थ्री बाय सेवन है या नहीं। ठीक है भैया देख लिया, हाँ सर देख लिया। चलो आगे देखते हैं। तो हमारे पास ये क्वेश्चन तो बड़े ही प्यार से हमने कर डाला। अब जरा आपके पास मैं अगला क्वेश्चन रख देता हूं। ये अगर आपके पास अगला क्वेश्चन होगा तो आप लोग इसको कर डालोगे, बोले सर बिंदास तरीके से कर लेंगे। आ जाओ भैया करके दिखाओ मुझे जरा। ठीक है सर करके दिखाते हैं। सर बोल रहा है दो कॉन्सिक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर हमें फाइंड करने हैं, sum of whose squares is 290। अब सर कॉन्सिक्यूटिव नंबर के बारे में तो सुना है आपने, हमें बताया था कॉन्सिक्यूटिव नंबर की कहानी है ना, कॉन्सिक्यूटिव नंबर के बारे में आपने हमें बताया था। जैसे सर दुनिया का कोई भी एक नंबर चुन लो, तो मैंने चुन लिया यहां पर 57, ठीक है, तो अगला वाला सिंपल सी बात है कि 58 होगा, और उसके अगला वाला क्या होगा, 59 होगा, उसके अगला वाला क्या होगा, 60 होगा। ऐसे ही अगर हमारे पास हमें नहीं मालूम है कि हमारा नंबर क्या है तो हम उसको लेके चलते हैं एक्स, और कॉन्जिक्यूटिव के हिसाब से जैसे 57 के बाद 58 कैसे बना, जब हमने प्लस वन किया, तो ऐसे ही x के बाद अगला कौन सा नंबर होगा, बोले सर x प्लस वन होगा। अच्छा 57 के बाद 59 कैसे बना, जब हमने प्लस का 2 किया, ठीक है सर। ऐसे ही x के बाद अगला कौन सा बनेगा भैया, x प्लस टू बनेगा, ठीक है सर। 57 के बाद फिर बना 60, कैसे बना सर, जब हमने प्लस थ्री ऐड किया, तो x के बाद अब अगला कौन सा होगा भैया, x प्लस थ्री, तो x x, x plus one, x plus two, x plus three, और ऐसे ही चलते चलते हमारे क्या हो जाएंगे, कॉन्जिक्यूटिव नंबर हो जाएंगे। लेकिन बात तो अभी चल रही है किसकी भैया, कॉन्जिक्यूटिव ऑड पॉजिटिव इंटीजर। अच्छा सर, मतलब कॉन्जिक्यूटिव भी होना चाहिए और ऑड पॉजिटिव इंटीजर भी होना चाहिए। तो आप दुनिया का कोई भी एक ऐसा नंबर लो जो ऑड हो, ठीक है सर। एक काम करते हैं, वन से ही शुरू करते हैं। जैसे वन हो गया, वन के बाद टू हो गया, टू के बाद थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, सेवन हो गया, एट हो गया, ठीक है, बस इतने ही ले रहे हैं सर। अब सर ये हमें मालूम है कि ये है ऑड। सर ऑड से अगला ऑड कैसे आया, वन के बाद थ्री कैसे आया? सर जब हमने प्लस टू ऐड किया। अच्छा, वन के बाद फिर आपका अगला ऑड कैसे आया? सर जब हम उसमें फोर को ऐड किया। अच्छा, वन के बाद फिर अगला ऑड कैसे आया? सर जब हमने उसमें क्या ऐड किया? प्लस सिक्स ऐड किया। देख पा रहे हो आप? ठीक है सर। सर ऐसे ही अगर हमारे पास एक ऑड नंबर है x, सर अगर हमें अगला चाहिए तो हम क्या करेंगे? सर सिंपल सी बात है, x प्लस टू कर देंगे, और उसके बाद वाला चाहिए तो हम क्या कर देंगे? X प्लस फोर कर देंगे। सर उसके अगला वाला चाहिए तो हम क्या कर देंगे? X प्लस सिक्स कर देंगे। सर उसके अगला वाला चाहिए तो हम कमेंट में जल्दी से बताएँगे। ठीक है, तो यहां पर आपके पास दो consecutive odd positive integer find करने हैं। तो let one consecutive, let one consecutive positive integer be x, तो अगला क्या हो जाएगा भैया? अदर इंटीजर, या तो फिर पूरा पूरा ही लिख दो, है ना, अदर पॉजिटिव इंटीजर। सर अगला क्या हो जाएगा? X प्लस टू हो जाएगा। ठीक है, अब यहां पर बोल रहा है कि sum of whose squares is 290 according to given condition, according to given condition sum of whose squares is कितना हमारे पास? 290। ठीक है, मतलब कि इनके स्क्वायर्स का sum, sum of whose squares का मतलब है इनके स्क्वायर का सम। अब अगर हम लोग इसके स्क्वायर की बात करें तो इसका स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया, इसके स्क्वायर की बात करें तो इसका स्क्वायर एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर हो गया, और इन दोनों का सम, सम ऑफ इनके स्क्वायर, ठीक है, तो इसका जब हमने स्क्वायर किया तो एक्स स्क्वायर हुआ, ठीक है, और जब हमने इसका स्क्वायर किया तो एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर हुआ, तो इनके स्क्वायर का देख पा रहे हो सम कितना है हमारे पास? 290 है। ठीक है, तो ये हो गया आपके पास x square plus a plus b का होल स्क्वायर लगाओ, a square plus b square plus आपके पास टू ए बी माइनस में टू नाइनटी बराबर कितना आ गया? जीरो। हमने टू नाइनटी को भी लेफ्ट साइड में लिया है, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर कितना हो गया आपके पास? टू एक्स स्क्वायर प्लस में फोर एक्स माइनस में टू एट्टी सिक्स बराबर कितना आपके पास? जीरो। जल्दी से कुछ कॉमन आ रहा है क्या? बोले हाँ सर आ रहा है। मैंने बोला कितना? बोले सर टू कॉमन आ रहा है। तो निकालो ना जल्दी से, जल्दी निकालो सर। टू को जैसे ये मैंने कॉमन निकाला, अंदर बचा sir x square plus two x minus में वन फोर्टी थ्री बराबर कितना हो जाएगा हमारे पास, जीरो हो जाएगा। सिंपल सी बात है, टू को जरा डिवाइड में भेजो तो आपके पास बचेगा x square plus two x minus one forty three बराबर कितना, जीरो। बोले सर फैक्टराइजेशन से करते हैं आप, अब कैसे करते हैं सर, अब जरा फैक्टराइजेशन से करते हैं। ये कंसेप्ट लिख लेना भैया वीडियो को पीछे करके, है ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। ठीक है सर, लिख लेंगे पक्का। अच्छा, अब जो हमारे पास equation है वो क्या है, x square plus two x minus one forty three बराबर कितना, जीरो। अब आपको भी मालूम है कि इस वन का और इस वन फोर्टी थ्री का क्या करना पड़ेगा, हमें मल्टीप्लाई करके इसके प्राइम फैक्टर्स निकालने पड़ेंगे। ठीक है सर, तो वन फोर्टी थ्री है ना। अब सर वन फोर्टी थ्री कहां से जाएगा, मैंने बोला इलेवन से जाएगा, इलेवन वन जा इलेवन और इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और थर्टीन से ये सीधा चले आएगा तो थर्टीन वन जा थर्टीन। अब थर्टीन में से अगर हम इलेवन माइनस करें तो टू हमारे पास बिल्कुल आता है, तो एक्स स्क्वायर प्लस प्लस कितना, बोले सर थर्टीन माइनस इलेवन है ना, इंटू में एक्स माइनस वन फोर्टी थ्री बराबर कितना, जीरो। तो ये हो गया आपके पास x square plus thirteen x minus eleven x minus one forty three बराबर जीरो। इधर से लेकर इधर तक लोगे तो x कॉमन आएगा, अंदर बचेगा आपके पास x प्लस में थर्टीन माइनस इधर से इधर तक लोगे तो आपके पास इलेवन कॉमन आएगा, अंदर बचेगा x प्लस में थर्टीन बराबर हो जाएगा आपके पास जीरो। अब आपके पास क्या हो गया, बोले सर x प्लस थर्टीन और x प्लस थर्टीन तो हो गया, और एक हो गया सर x माइनस में इलेवन बरोबर जीरो, मैं बन गया हीरो। सर x प्लस थर्टीन बराबर जब जीरो करोगे तो x की वैल्यू आ जाएगी माइनस में थर्टीन, जो कि हम बिल्कुल भी नहीं ले पाएंगे, सॉरी सर। ठीक है, रीजन जरूर लिखना कमेंट में। x माइनस इलेवन बराबर जीरो तो x की वैल्यू आ गई आपके पास इलेवन, और सर इसको हम लोग पक्का ले लेंगे, इसको हम लोग पक्का ले लेंगे। तो सर हमारे पास जो कॉन्जिक्यूटिव ऑड इंटीजर्स आ गए, कॉन्जिक्यूटिव पॉजिटिव ऑड इंटीजर्स ये थे ना, हेंस सीधा सिंपल लिख देना, hence two consecutive positive odd integers, है ना, पॉजिटिव ऑड पॉजिटिव इंटीजर्स या ऑड पॉजिटिव ऑड इंटीजर्स आपके क्या क्या हो गए, आपके पास हो गए, एक तो हो गया x, क्या क्या था भैया, x और x प्लस में टू, तो उस हिसाब से हो गया एक इलेवन और एक हो गया आपके पास इलेवन प्लस टू मंजे थर्टीन। ठीक है, सिंपल सी बात, जल्दी से भैया प्यारा वाला स्क्रीनशॉट लो, समझ गए ना? रिक्वायर्ड नंबर क्या क्या हो गए, 11 और 13। ठीक है सर, डन है सर। इतना प्यारे तरीके से क्या हो गया, ये डन हो गया सर, खत्म हो गया। ठीक है, आगे क्या है सर, बस आगे क्वेश्चन खत्म। अब क्या बढ़िया तरीके से सेवन क्वेश्चन देख लिए नंबर्स के ऊपर ही सिर्फ, तो सर मजेदार तरीके से मजा आ गया सर। क्यों? क्योंकि सर नंबर के ऊपर तो अब पूरा कंसेप्ट क्लियर है। अब नंबर के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आ जाना तो सर कर देंगे बढ़िया तरीके से। एक बात और, ये जितने भी क्वेश्चन यहां पर मैंने लिए हुए थे सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे, आप लोग मिला लेना, ठीक है। मैंने ये क्वेश्चंस कहां से लिए थे, आर डी शर्मा से लिए थे ये सारे क्वेश्चन। तो अल्टीमेटली आपको क्या मिल रहा है, आपको यहां पर पूरा बढ़िया तरीके से मिल रहा है। और यही काम है Magnet Brains का कि आपको इतनी सी भी परेशानी बिल्कुल भी नहीं होने देंगे। लेकिन हाँ, साथ साथ में मेहनत करना है भाई, आप लोग भी मेहनत करो, हम भी मेहनत करें, सब लोग मेहनत करोगे तो रिजल्ट पक्का आएगा। ये कहना किशोर सर का है, लिख लो कहीं पे कि अगर दोनों साइड से मेहनत होगी ना तो पक्का बढ़िया नंबर आएंगे। तो बस इसी के साथ आपको कुछ इंफॉर्मेशन देनी है। जैसा कि आपको पता है कि Magnet Brains प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री कंटेंट के साथ। हमारे कुछ टॉप कोर्सेज हैं जो कि इंग्लिश और हिंदी मीडियम में है। अगर मैं बात करूं इंग्लिश मीडियम में तो आपके बोर्ड्स कवर किए जाते हैं cbse बोर्ड, साथ साथ में एमपी बोर्ड का भी सिलेबस अब बिल्कुल सिमिलर है। और हिंदी मीडियम में आपके कवर किए जाते हैं cbse board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. साथ ही साथ हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे तो हमेशा आ जाते हैं, लेकिन बिना लाइक शेयर और सब्सक्राइब के चले आते हैं, कितनी गलत बात है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है। आपको किसी भी चीज की परेशानी नहीं होने देंगे। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, ग्रैब E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो वहां से आप हमारा E-Notes अवेल कर सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। बस इसी के साथ हम लोग आज का सेशन दी एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और जो ये क्वेश्चंस करवाए हैं इनको फिर से एक बार कर लीजिएगा। Bye bye.